हेलो प्यारे बच्चों, कैसे बेटा आप सब? उम्मीद है आप सब होंगे मस्त तंदुरुस्त। तो मैं कुंदन कुमार शर्मा फिर से स्वागत करता हूं बेटा Magnet Brains Hindi माध्यम चैनल में। तो विद्यार्थियों, आज पीछे वाली स्लाइड पे क्या दिख रहा है? कक्षा बारहवीं की गणित। और बेटा क्या है उसमें? सांतत्य एवं अवकलनीयता। और आज का टॉपिक क्या है प्यारे बच्चों? आज का टॉपिक है प्रतिलोम फलन part 2, मतलब प्रतिलोम फलन पार्ट 1 हमने पिछले वीडियो में पढ़ाया था। तो मेरे प्यारे बच्चों जल्दी से जाकर उस वीडियो को देखिए। और अब हम जल्दी से प्रतिलोम फलन part 2 पढ़ लेते हैं। अब हम जल्दी से करते हैं पहला सवाल की शुरुआत। पहला सवाल क्या है सर, देखिए जरा। ओहो हो, क्या बात है। निम्नलिखित प्रश्न को हल करिएगा। मासूमियत देख रहे हैं इस सवाल की, tan inverse one minus cos x upon sin x। तो पहला रूल सुनो, पहला जो बच्चा गलती करता है वो क्या कि अरे सर डायरेक्ट y मान लेता हूं इसको मैं, और dy by D x बराबर क्या कर दूं सर कि tan इनवर्स तो one upon one plus something का होल स्क्वायर और फिर डिफरेंशिएशन ऑफ ये पूरा। ये भी मेथड है, गलत नहीं कह रहा मैं, ये मेथड भी आपका सही है कि वन माइनस कॉस एक्स अपॉन ये जो साइन एक्स है और one minus cos x upon sine x है, पक्का। लेकिन यहां स्क्वायर ओपन करेंगे तो फिर से काफी लंबा स्टेप। यहां first function upon second function का डिफरेंशिएशन जो कि खुद में एक बड़ा स्टेप हो जाएगा। अब जैसे आपको बताता हूं कि differentiation of a upon b होता तो क्या हो जाता। तो बेटा सबसे पहले आपको b का होल स्क्वायर करना पड़ता, b को आप छोड़ते, फिर कितना डिफरेंशिएशन ऑफ कितना a हो जाता, माइनस a को छोड़ते और डिफरेंशिएशन ऑफ b हो जाता। तो बड़ा सिंपल सा चीज है, ये ऐसा करना था अपने को। सेम ऐसे ही साइन x का होल स्क्वायर करते, साइन x अगर इसको करते तब तो सिर्फ इस, इस पोर्शन को अगर सॉल्व करता तो इसका उत्तर हो जाता कितना, साइन स्क्वायर एक्स और फिर कितना डिफरेंशिएशन ऑफ वन माइनस कितना कॉस एक्स। अच्छा इसके साथ मल्टीप्लाई में साइन एक्स फ्री में रहता, माइनस, अब अगली बार कितना, अरे रुक जाओ, वन माइनस कॉस एक्स अगर छोड़ देते तब डिफरेंशिएशन ऑफ कितना हो जाता बेटा साइन एक्स। तो अच्छा होता, लेकिन आप कर भी लेते, लेकिन प्रोसेस थोड़ी लंबी हो जाती। लेकिन मेथड आपको क्लियर है, ओके। अगर मेथड आपको क्लियर है तब उतनी चिंता की बात भी नहीं है। तो एक बार सामान्य मेथड से करता हूं और एक बार मैं करना चाहूंगा किसे, अगर आपने इनवर्स ट्रिग्नोमेट्री पढ़ा है, अगर आपने इनवर्स ट्रिग्नोमेट्री पढ़ा है तो उस ज्ञान का उपयोग करिए, ठीक है ना। तो उसको ज्ञान का उपयोग करके बताता हूं बेटा। अगर इतना लेंदी अगर आपको नहीं समझना है तो क्या करेंगे, तो ध्यान दीजिएगा कि बेटा सबसे पहले इनवर्स ट्रिग्नोमेट्री के कुछ फार्मूले याद होने चाहिए। पहला कौन सा, कि वन माइनस कॉस एक्स बराबर क्या होता है, तो टू साइन स्क्वायर जो भी एक्स है उसका आधा, जो भी एक्स है उसका आधा। अब ये कितना साइन एक्स बराबर कितना बेटा, टू साइन x upon दो और कॉस एक्स अपॉन दो होता है। ये अगर आपको जनरल नॉलेज याद है तो ध्यान दीजिएगा, ये जो बाई रहेगा आपका tan इनवर्स कितना बेटा, one minus cos x upon कितना, साइन एक्स। तो ये जो बाई बराबर आपका tan इनवर्स है। अब सुनो, अगर फार्मूला याद है ना तब बताता हूं कितना, two sine x by two into cos x by दो। अब वन माइनस कॉस एक्स मतलब टू साइन स्क्वायर एक्स का आधा, दो से दो गुजर गया, ऊपर वाला एक साइन, ऊपर दो साइन है, है ना, ऊपर साइन स्क्वायर का एग्जैक्टली मतलब कितना है, यानी कि दो है, साइन एक्स बाई टू है और फिर से साइन एक्स बाई टू है। अरे भैया स्क्वायर का मतलब ही तो यही होता ना बेटा, तो टू साइन नीचे कितना एक्स बटा दो इंटू कॉस एक्स बटा दो। अब देखो यहां क्या था, यहां था बाई बराबर tan इनवर्स। अब सुनो, काटना अभी काट के बता दे रहा हूं, ये दो से दो कट जाएगा, साइन एक्स बाई टू से एक साइन एक्स बाई टू कट जाएगा, तो sine x by two upon cos x by two. भैया क्या बचेगा हमारे पास, तो मैं आपको बताता हूं, बचेगा बाई इक्वल टू ये कितना बेटा tan इनवर्स, tan इनवर्स, और यहां क्या बचेगा बताओ, यहां बचेगा sine x by two upon cos x by two. क्या बेटा, sine x by two upon cos x by two. अब सुनो बेटा जी, यही तो इंपॉर्टेंट है, अगर ये आपको समझ में आ गया ना तो आप समझ लो आधा जंग तो जीत ही लिए आप, क्योंकि इनवर्स ट्रिग्नोमेट्री का जो सवाल है तो इनवर्स ट्रिग्नोमेट्री के सवाल में आपको करना ही क्या है, बस आपको इजी ही तो करना है। क्या करना बेटा, इजी ही तो करना है। अब सुनिए, बाई बराबर, अरे कभी कभी ना रबर फिसल जाता है मेरे हाथों से, तो बाई बराबर कितना, tan इनवर्स। अब sine upon cos, tan inverse x upon दो। तो सुनिए, tan इनवर्स और ये कितना साइन अपॉन कॉस, तो सिर्फ tan है, तो tan इनवर्स से tan कटता है, नहीं पता तो फार्मूला लिख लो, पहला के बाद दूसरा फार्मूला हो गया था, तीसरा, अगर tan इनवर्स और यहां पे tan थीटा होता है बेटा तो कितना बचेगा, सिर्फ थीटा बचेगा। तो ध्यान दीजिए, tan inverse tan x by two है, यानी बाई बराबर क्या बच गया, एक्स अपॉन दो। अब बाई बराबर एक्स अपॉन दो, इसका मतलब अगर हमने d upon d x both side लिया, d upon d x both side, अच्छा हिंदी में कितना, d अपॉन डी एक्स दोनों तरफ लेने पर। अब आगे बाई का differentiation d y upon d x, बराबर वन बाई टू और x का डिफरेंशिएशन, तो डिफरेंशिएशन ऑफ x। अब x का डिफरेंशिएशन क्या हो जाएगा बताओ, तो नॉलेज नहीं है तो हम फिर से बताएंगे कि d upon d x of x बराबर कितना वन, तो कितना वन बराबर वन बाई टू, तो किसके बराबर dy upon d x बराबर कितना बेटा वन बाई टू। तो ध्यान दीजिएगा dy by D x किसके बराबर हो गया वन बाई टू के बराबर। तो विद्यार्थियों अगर बात आपको यह समझ में आ गई तो बड़ा ही इजी सवाल था, यानी कि आपको मेन काम क्या करना था वो आपको फिर से बता दे रहा हूं, सुनो। तो सबसे पहले ये रहा सवाल, सवाल को tan inverse one minus cos x upon sin x बनेगा, तो वन माइनस कॉस एक्स बराबर two sine square x by two बनेगा, साइन एक्स बराबर two sine x by two cos x by two बनेगा। जहां काटा पीटी हो रही है कैंसिल आउट करो और एकदम इजी के टर्म्स में ले आओ। तो मेन आपको लाना था y बराबर x बाई टू के टर्म्स में। अब अगर डिफरेंशिएशन बोथ साइड करना है, यानी y का डिफरेंशिएशन dy by D x बराबर वन बाई टू हो जाएगा और x का डिफरेंशिएशन वन हो जाएगा, तो one into one by two कितना हो जाएगा बेटा वन बाई टू, तो one by two is your answer. अब जिन विद्यार्थियों को यह बात समझ में आ गई होगी तो जल्दी से लिख लीजिए बेटा, अब जल्दी से नोट डाउन कर लीजिए, हम चलेंगे अगले सवाल की तरफ। अब अगला सवाल क्या होने वाला है ये तो हम ही बताएंगे। अब अगला सवाल देखिए, रेडी हो जाइए, क्या इनवर्स का ही आएगा? यस, अगला सवाल भी इनवर्स का है, तो मतलब इसमें भी नॉलेज बड़ी जरूरत है। तो नॉलेज हमें क्यों पड़ेगी जरूरत, तो ध्यान दीजिएगा, फिर से बता दे रहा हूं। पहला, अगर नॉलेज नहीं है तो वन माइनस कॉस एक्स बराबर लिख लीजिए, क्या होता है फार्मूला, टू साइन स्क्वायर, जो भी एंगल होगा यानी एक्स एंगल है यहां तो उसका आधा, और दूसरा वन प्लस कॉस एक्स बराबर कितना बेटा, तो टू, अगर प्लस में कॉस है ना तो सिर्फ कॉस लिखना, और स्क्वायर में फिर एंगल एक्स का आधा। तो देखो जब कॉस अगर निगेटिव में था तो कितना हो गया बेटा, two sine square x by two, और प्लस में हो गया तो कितना, two cos square x by two. तो ध्यान दीजिए वन माइनस कॉस एक्स तो two sine square x by two, और one plus cos x two cos two times of cos square x by two. अगर ये फार्मूले आपको याद है तो यहां यूज हो जाएंगे, चेक करो कहां, तो आओ तो लेट y बराबर y बराबर tan इनवर्स tan इनवर्स कितना, अंडर रूट के अंदर one plus cos x upon one minus cos x. अब देखो y बराबर tan इनवर्स, अब बस फार्मूला आपको याद होना चाहिए, अगर फार्मूला याद नहीं है ना तब होती थोड़ी गड़बड़, बट मेरे प्यारे बच्चों आपको तो फार्मूला याद ही होगा, है ना। अब देखो नहीं भी है तो आपके प्यारे शिक्षक ने लिख दिया, तो वन माइनस कॉस एक्स को कितना, two sine square, two sine square जो भी एक्स है उसका आधा, और टू कॉस स्क्वायर जो भी एक्स है उसका आधा। अब दो से दो कट जाएगा, साइन अपॉन कॉस कितना हो जाएगा, तो साइन अपॉन कॉस हो जाएगा कितना, tan square जो भी x है उसका आधा। अब ध्यान दो, अंडर रूट के ये अंदर है तो ये कितना हो जाएगा, tan इनवर्स का tan इनवर्स। अच्छा ये वाला हटा देता हूं मैं, सुनो ये tan इनवर्स का tan इनवर्स आपको येलो वाले कलर से लिख दे रहा हूं मैं, तो क्या हो जाएगा, तो y बराबर tan इनवर्स, सुनिएगा तो y बराबर कितना बेटा, tan इनवर्स। अब जो कट रहा है उसको काट दिया जाए। अब देखो क्या कट रहा है तो बताओ, अंडर रूट के अंदर स्क्वायर से अंडर रूट कट जाएगा तो बचेगा कितना, tan x बाई टू। देखो स्क्वायर से अंडर रूट कट जाएगा ना बेटा, तो बचेगा tan x बाई टू। अब आपको एक फार्मूला याद करा दें, तो वो फार्मूला कौन सा बेटा, तो वो फार्मूला है कितना, तो tan से tan अगर कटेगा तो tan इनवर्स और यहां पे tan थीटा, तो आंसर कितना बेटा जी, थीटा, यानी कितना y बराबर यहां पे कितना x बाई टू, फिर से x बाई टू। एक बार फिर से चेक करवा दूं तो सुनो ध्यान से, कितना one minus cos theta two cos x. अब यहां नहीं ध्यान दो, अच्छा one minus cos x one plus cos x copy paste किया। अब वन माइनस कॉस एक्स मतलब two sine square x by two, one plus cos x मतलब two cos square x by two, दो से दो कट गया, sine square upon cos square, जो कि बच जाएगा बेटा tan square x by two. अब स्क्वायर से अंडर रूट कट जाएगा, बचेगा बेटा tan x बाई टू। अब tan इनवर्स से tan x बाई टू का आंसर फाइनल बचता है x बाई टू। अब अभी तो आपका मेन काम स्टार्ट हुआ है, तो आपका जो सवाल था ना y बराबर, तो देखो सवाल y बराबर इतना बड़ा था, अब आपको इनवर्स ट्रिग्नोमेट्री आती थी तो y बराबर x बाई टू मतलब सवाल ही छोटा कर लिया, तो बड़ा सवाल सॉल्व करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। इतना बड़ा जो डेंजरस सवाल दिख रहा था उसको कर लिया आपने इतना छोटा। अब इसका डिफरेंशिएशन, <clears throat> तो इसका डिफरेंशिएशन कितना, तो d upon d x both side लेने पर, या d upon d x both side, या डिफरेंशिएशन दोनों तरफ करने के बाद, यानी दोनों तरफ अवकलन करने के बाद। तो सुनो ध्यान से, तो d upon d x of y बराबर d upon d x of x upon दो। अब इसका मतलब वन अपॉन दो इधर और x का डिफरेंशिएशन। अब x का डिफरेंशिएशन कितना, किसी को पता है क्या? नहीं पता। तो डिफरेंशिएशन कितना x का, जो कि हो जाता है वन, तो one by two into one बराबर वन बाई टू। अब ये कितना बेटा, dy upon d x, ये कितना dy upon d x, और ये कितना dy upon d x. अब एक बात बताइए कि one by two d y by d x बराबर कितना वन बाई टू ये प्राप्त हुआ। अगर ये आंसर प्राप्त हुआ इसका मतलब बताइए क्या डिफरेंशिएशन वन बाई टू है? बिल्कुल सही बात। तो लिख लीजिए बेटा कि tan inverse under root of one minus cos theta upon कितना वन अंडर रूट में कितना one minus cos theta upon में कितना वन प्लस कॉस थीटा का फाइनल आंसर कितना हुआ, बड़ा छोटा सा वन बाई टू। तो जल्दी से लिख लीजिएगा और जल्दी से कंप्लीट कर लीजिएगा। तो चलते बेटा अगले सवाल की तरफ। अब अगला सवाल क्या होगा, तो ध्यान दीजिए, अगर इनवर्स ट्रिग्नोमेट्री है तो मतलब इनवर्स ट्रिग्नोमेट्री के फार्मूले आपको याद होने चाहिए, अगर याद नहीं है तो बड़ा गड़बड़ वाली बात है। तो अब अगला सवाल देखो, पिछले वाले सवाल से ये ज्यादा बड़ा नहीं था, कितना था ये tan इनवर्स। अब देखो आगे कितना था बेटा, ऊपर प्लस और नीचे माइनस, पक्का। तो ध्यान दीजिएगा, मैं क्या चाह रहा हूं कि उसी सॉल्यूशन को दोबारा दिखाऊं आपको, और देखो हल्का हल्का चेंज करने के बाद क्या आ जाएगा। तो इस सवाल में कुछ ज्यादा खास नहीं है, इस सवाल में हम दो चीजों का बस उपयोग करेंगे और लगभग आपका फार्मूला 80% खत्म हो जाएगा। देखो कैसे, तो एक बार बता रहा हूं, एक बार पूरा लिख के बताऊंगा, है ना। आइए, ऊपर कितना माइनस की जगह प्लस और नीचे कितना था बेटा माइनस, ओके। तो वन प्लस कॉस एक्स, तो यानी कितना ऊपर हो जाएगा कितना वन प्लस कॉस एक्स, तो ध्यान करो formula two cos square x by two, और यहां पे कितना हो जाएगा two sine square x by two. अब यहां पे कितना हो जाएगा tan स्क्वायर की जगह कॉस अपॉन साइन कितना cot square x by two. अब यहां पे फार्मूला बाई बराबर आगे कितना है tan इनवर्स, कितना बेटा tan इनवर्स, लेकिन यहां कॉट इनवर्स, यहां पे कितना कॉट एक्स बाई टू, कितना बेटा कॉट एक्स बाई टू। तो आपको यहां पे tan है और कॉट है, लेकिन आपको tan होता तभी कुछ आंसर मिलता। तो मैं आपको बताता हूं, सुनो चौथा एक स्टेप कि भाई साहब कॉट टेंथ में पढ़ा होगा आपने 90 माइनस थीटा बराबर tan थीटा, और tan 90 माइनस थीटा बराबर कितना बेटा कॉट थीटा। तो देखो कॉट है आपके पास, यानी कि कितना कॉट एक्स बाई टू है आपके पास, कॉट एक्स बाई टू है। अब इसको tan में चेंज करना है तो tan में क्या लिख सकता हूं 90 मतलब पाई बाई टू माइनस कितना थीटा यानी एक्स बाई टू। तो अगर tan 90 minus x by two मतलब कितना होगा कॉट एक्स बाई टू, यानी कि ये कॉट एक्स बाई टू को मैं बस ऐसा प्यार से लिखना था, क्या लिखना था तो वहां पे आपको लिखना था pi by two minus x by two. अब tan से tan कट गया तो अब कितना आंसर बच गया आपका बताओ, तो आपके पास उत्तर क्या बचा pi by two minus x by two. अब डिफरेंशिएशन बोथ साइड, मतलब डिफरेंशिएशन में क्या जाता है बेटा pi by two minus x by two. अच्छा देख रहे हैं आप एक ही सवाल दोनों पैटर्न पे कैसे खटाखट सॉल्व होते जा रहे हैं। तब चाहो तो वन बाई टू बाहर ले लेते, या इसका डिफरेंशिएशन कितना हो जाता है ये आपको बता दे रहा हूं। तो वन बाई एक पाई बाई टू एक कांस्टेंट है तो उसका differentiation zero minus one by two इधर, और एक्स का डिफरेंशिएशन तो डिफरेंशिएशन ऑफ एक्स। अब चाहो तो इसको आप एक स्टेप ऐसा लिख सकते थे कि differentiation of pi by two again, तो pi by two is the constant so the differentiation will be zero, और बेटा माइनस का वन बाई टू इधर और एक्स का डिफरेंशिएशन वन यानी कि माइनस का वन बाई टू। तो कितना इजी था, ध्यान दिया आपने, तो सवाल सच में बहुत इजी था, इतना टफ नहीं था बेटा। तो सवाल बहुत इजी है और उम्मीद है आपने ये वाला अच्छे से सॉल्व कर लिया होगा। एक बार फिर से बता बेटा, सुनो, तो one plus cos x upon one minus cos x, इसका मतलब कितना बेटा, सवाल को हमने बाई बना सेम टू सेम लिखा। अब सुनिए, one plus cos x two cos square x by two, one minus cos x two sine square x by two, दो से दो कट गया बेटा, cos square upon sine square cot square x by two. अब अगर cot square x by two को हमने अंडर रूट से हटाया तो कॉट एक्स बाई टू, अब कॉट एक्स बाई टू को टेन में चेंज करना है तो 90 माइनस थीटा यानी कि pi by two minus x by two. अब टेन से टेन कट गया, pi by two minus x by two, यह सवाल आ गया। अब बोथ साइड डिफरेंशिएट करेंगे तो इधर कितना डिफरेंशिएशन ऑफ बाई और इधर डिफरेंशिएशन ऑफ कितना pi by two minus x by two. अब पाई बाई टू का डिफरेंशिएशन कितना बेटा जीरो और डिफरेंशिएशन कितना एक्स बाई टू, जिसमें से माइनस एक्स बाई टू बाहर आ गया और एक्स का डिफरेंशिएशन वन, तो zero minus one by two into one यानी one by two into one यानी वन बाई टू। अब माइनस तो है तो कोई बात नहीं कर सकते, लेकिन जीरो में से माइनस है तो minus one by two is your answer. Easy था, लेकिन इसके लिए कितना पहला सवाल आना चाहिए था। अगर पहला सवाल आपको आता था तो यह सवाल सच में आपके लिए बहुत इजी था बेटा। अब मेरे प्यारे बच्चों जल्दी से इसको कॉपी कर लीजिए और मैं आपको बताता हूं ना, देखो ये टेंथ क्लास का फार्मूला है, कहां का, टेंथ क्लास का फार्मूला है। तो दसवीं कक्षा का देखिए बहुत बार फार्मूले यूज हो रहे हैं, कहां, बारहवीं कक्षा में। तो मेरे प्यारे विद्यार्थियों आपके जो भी जूनियर रहे होंगे ना या हैं अभी, उनको जरूर बताइएगा कि बेटा दसवीं कक्षा भी है बहुत, आप ध्यान से पढ़िए क्योंकि बारहवीं में उसका बहुत उपयोग है। और खासकर ट्रिग्नोमेट्री तो कम से कम पढ़ लीजिएगा ढंग से, तो ट्रिग्नोमेट्री अच्छे से पढ़िए और बाकी सारे चैप्टर यूज होने वाले हैं जैसे क्वाड्रेटिक इक्वेशन है उनको भी बताइए। तो जो जो आपके जूनियर हैं उनको बताते रहिए कि सर जितना आप ध्यान देंगे टेंथ में उतना ही इलेवेंथ और ट्वेल्थ में आपकी मदद होती चली जाएगी। तो चलो अगले सवाल की तरफ चलते बेटा, है ना। अगला सवाल क्या होगा, स्क्रीनशॉट पहले ले लीजिएगा, नोट कर लीजिएगा बेटा। हाँ जी, तो अगला सवाल क्या होने वाला है, तो अगला सवाल होगा कुछ अलग। आहा क्या बात है, tan इनवर्स कॉस एक्स के अपॉन में वन प्लस साइन एक्स। ये तो बड़ा बढ़िया सवाल है, तो ध्यान दीजिएगा। अच्छा एक फार्मूला आपको बताऊं मैं, आपके पास वन प्लस कितना है, साइन एक्स है, कितना बेटा, वन प्लस साइन एक्स है।
तो वन प्लस साइन एक्स को कॉस में चेंज कर सकता हूं क्या मैं? हाँ बिल्कुल कर सकते हैं, ध्यान दीजिए। तो अगर वन प्लस साइन एक्स है तो उसको क्या लिख सकता हूं बेटा मैं? सुनो ध्यान से, उसको लिख सकता हूं मैं बड़े प्यार से ऐसा कि सर वन प्लस साइन की जगह कॉस लिख सकता हूं और 90 माइनस एक्स लिख सकता हूं। तो cos theta, one plus cos theta, तो two cos square, two cos square और जो भी एंगल है उसका आधा, तो पाई बाई टू का आधा कितना बेटा? Pi by four minus x का आधा एक्स बाई टू, ऐसा लिखा जा सकता है। ये सेम आपके ग्यारहवीं क्लास की ट्रिग्नोमेट्री है। अगर ग्यारहवीं कक्षा की ट्रिग्नोमेट्री मजबूत होती तो आज बड़ा ये सवाल इजी हो जाता। अब सुनो एक और है ऊपर कॉस एक्स, कॉस एक्स को ऐसा लिख सकते हैं बेटा, sine 90 minus theta pi by two minus x. अब इसको क्या लिख सकते हैं? टू टाइम्स ऑफ साइन और कॉस। अब इसको क्या लिख सकते हैं? Pi by four minus x by two. अब आगे pi by four minus x by two. Clear है? तो देखो two sine theta cos theta नहीं पता तो आपको एक बात बताता हूं, sine two times of theta बराबर कितना होता है? टू साइन थीटा और कॉस थीटा। या सिर्फ अगर यहां पे साइन थीटा होता तो ये फार्मूला होता ना बेटा, कितना? टू साइन जो भी थीटा है उसका आधा और कॉस जो भी थीटा है उसका आधा, ये फार्मूला होता है बेटा। अब साइन ये जो भी एंगल है उसको मैं लिखना चाहूं हाफ एंगल में तो टू टाइम्स ऑफ साइन जो भी एंगल है उसका आधा और कॉस जो भी एंगल है उसका आधा। तो ये जनरल नॉलेज बड़ा इंपॉर्टेंट है। अब अगर ये नहीं है तब बड़ी दिक्कत हो जाती है इसमें, अगर ये आपको नॉलेज है तो बहुत अच्छी बात है। तो लिखिए बेटा पहले y बराबर tan इनवर्स कितना, आगे की क्या कहानी, तो सुनिएगा cos x को क्या लिख सकता हूं मैं, cos x को लिख सकता हूं ऐसा टू साइन कितना pi by four minus x by two, तो two two sine pi by four minus x by दो into cos pi by four minus x by दो। अब ये दो अगर क्लियर है तब क्या, तब वन प्लस साइन एक्स कितना हो जाएगा टू कॉस स्क्वायर जो भी एक्स का है उसका आधा यानी पाई बाई फोर आगे कितना माइनस एक्स बाई दो, माइनस एक्स बाई दो। अब ध्यान दीजिएगा y बराबर tan इनवर्स आगे कितना होने वाला है, तो आपको जो होने वाला है उसको ध्यान दीजिएगा। तो कॉस स्क्वायर का एग्जैक्टली मतलब कितना होता है, कॉस इंटू कॉस, तो यानी दो कॉस। तो देखो एक ये दो से दो चला जाएगा, कॉस स्क्वायर का स्क्वायर जाना, इसका मतलब एक ही कॉस बचना, इसका मतलब यह था कि cos pi by two minus x by two एक और मल्टीप्लाई था, तो वो वाला टर्म्स काट रहा हूं किसके साथ, इस कॉस के साथ। अब सुनिएगा, ऊपर बच गया साइन और नीचे बच गया कॉस, तो अब आगे बेटा फार्मूला लिख दिया जाएगा कितना, तो मेरे प्यारे बच्चे ये हो जाएगा cos pi by four minus x by two, और कितना यहां पे कितना बेटा sine pi by four minus x by two. तो मेरे प्यारे बच्चों जल्दी से ध्यान दीजिएगा क्या लिखने वाले हम अगली बात। तो बाई बराबर ये हो जाएगा tan इनवर्स, यहां कितना साइन अपॉन कॉस, तो ये हो जाएगा tan pi by four minus x by two. तो अगर ये आपको क्लियर है तो देखो tan से tan कैंसिल आउट हो जाने वाला है, तो अब अगली बार कितना बचेगा, यहां लिख दूं, एक काम करता हूं पेन चेंज कर लेता हूं, सुनो यही वाला चीज आगे लिख रहा हूं मैं, सुनो। तो बाई बराबर कितना बेटा, बाई बराबर, अच्छा काट मत देना इनको, ऐसे ही लिखना कि tan इनवर्स tan बराबर ये थीटा है, तो थीटा कितना pi by four minus x by two, तो pi by four minus x by दो। अब d y upon d x बराबर कितना, पाई बाई फोर का डिफरेंशिएशन आप चेक कर लो, pi by four minus x by दो बराबर पाई बाई फोर मतलब zero minus one by two, अब डिफरेंशिएशन ऑफ एक्स बराबर कितना बेटा zero minus one by two, और x का डिफरेंशिएशन वन, x का डिफरेंशिएशन वन, तो देखो माइनस वन नहीं मल्टीप्लाई में वन, तो minus one by two into one कितना, ये माइनस नहीं है, तो minus one by two into one कितना, तो d y by d x बराबर कितना माइनस वन बाई टू। तो ये बड़ा ही सुलझा हुआ उत्तर प्राप्त हुआ, बड़ा इजी सा सवाल है। सवाल देखने में कितना डरावना लगता है लेकिन नहीं, ये देखो सवाल कितना छोटा होता है बेटा। तो मेरे प्यारे बच्चों आप जल्दी से इन सारे सवालों को सॉल्व कर लिया करिए, और बहुत ही इजी होता है ये सवाल बेटा, बहुत इजी होता है ये सवाल। अब जल्दी से सारे बच्चे इसको कॉपी कर लीजिएगा और हम चलेंगे अगले सवाल की तरफ। तो जल्दी से कॉपी कर लीजिए बेटा, है कि नहीं? अब आगे, ठीक है ना, ओके, नोट कर लिया, शाबाश। हाँ जी, तो अगला सवाल क्या है? अगला सवाल है tan इनवर्स, क्या बात है, one plus sine x upon one minus sine x, क्या बात है, बहुत ही बढ़िया सवाल है ये तो, ठीक है। चलिए कोई बात नहीं, तो बाई बराबर कितना बेटा, तो बाई बराबर कितना हो जाएगा, सुनिए ध्यान से। अच्छा अभी जो अपने पास हिंदी मीडियम के विद्यार्थी होते हैं उनके लिए खास बता दूं कि आपके लिए अभी लिमिट्स की उतनी जरूरत नहीं है, लिमिट्स की उतनी जरूरत नहीं है। आपको जो लिमिट मिलेगा ना एकदम सामान्य लिमिट मिलेगा, तो चिंता बात नहीं है। लेकिन जो विद्यार्थी अंग्रेजी माध्यम के होंगे उनके साथ बड़ी दिक्कत होने वाली है, तो उनको पढ़ाई पे कुछ ज्यादा ध्यान देना है बेटा। सीबीएसई के जो पेपर होते हैं ना उनका लेवल थोड़ा सा आपको ज्यादा मिलता है, लेकिन इस बात से आप खुश मत हो जाइए, क्योंकि अब स्टेट बोर्ड का भी लेवल सेम हो गया है, क्योंकि सीबीएसई भी अब एनसीईआरटी फॉलो करती थी, अब सारे स्टेट बोर्ड भी एनसीईआरटी लगभग फॉलो करते हैं, लगभग, है ना, अब सबकी बात नहीं कर सकते। तो आपको भी अपनी पढ़ाई का लेवल हल्का सा ऊपर करना पड़ेगा। तो आपको सबसे पहला काम है कि आपको फार्मूले याद कर लेने हैं, और जितने फार्मूले जिस टाइम जो कराए जाए ना बेटा, तो लिख लीजिए, उसको उतनी बार घर पे बैठ करके कर ही लेना है, क्योंकि आज का छूट गया ना तो कल नहीं, कल छूट गया तो परसों नहीं हो पाएगा। तो कोशिश करिए एक आध दिन कभी छूट जाए चलो ठीक है एडजस्ट है, बट रेगुलर ही आदत बन गई ना तो एक साथ लास्ट जाते जाते इतना पहाड़ इकट्ठा हो जाएगा ना, क्या बताऊं मैं, भर के एकदम। तो जल्दी से आगे कर लेते बेटा। चलो वन प्लस साइन एक्स और वन माइनस साइन एक्स, तो क्या लिख सकते हैं इसको? तो रैशनलाइजिंग एक प्रोसेस होती है, याद है आपको, आपने तो पढ़ा ही होगा, है ना, पढ़ा ही होगा ये वाला। तो जल्दी से आगे हम आपको बता देते हैं क्या था। तो tan इनवर्स ये कितना बेटा जी, सुनिएगा ध्यान से, under root one plus sine x, बहुत ही बढ़िया, ये कितना one minus sine x, clear है। अब अंडर रूट कर दिया जाए, सुनिए तो किसी से रेशनलाइज कर लेंगे, तो one plus sine x upon one plus sine x. अब वन प्लस साइन एक्स का ये हो जाएगा होल स्क्वायर, चेक कर लो कैसे हो जाएगा, मैं बता देता हूं। तो बाई बराबर tan इनवर्स, tan इनवर्स ये कितना, ठीक बताइए, तो वन प्लस साइन एक्स का होल स्क्वायर, ओके। अब नीचे कितना, वन का square minus sine square x, यानी कितना बेटा कॉस स्क्वायर एक्स। अब आगे सुनिए, under root same to same, ठीक है। तो one plus sine x, one plus sine x, तो वन प्लस साइन एक्स का होल स्क्वायर। अब कितना वन माइनस साइन एक्स और वन प्लस साइन एक्स मतलब वन का स्क्वायर माइनस साइन स्क्वायर, और एक्स तो ऑब्वियसली एंगल लगा रहेगा, तो one minus sine square x क्या होता है, तो one minus sine square x होता है हमारे यहाँ कॉस स्क्वायर एक्स, टेंथ में पढ़ चुके हैं। तो बिल्कुल, तो बाई बराबर tan इनवर्स अंडर रूट के अंदर वन प्लस साइन एक्स का होल स्क्वायर और अपॉन में कॉस स्क्वायर एक्स, कितना कॉस स्क्वायर एक्स, यानी बाबू क्या होने वाला है, स्क्वायर से स्क्वायर कैंसिल होगा क्या, ना बिल्कुल मत। सुनो, बहुत बार हमारे जो समझदार बच्चे रहते ना, ये रहा स्क्वायर से स्क्वायर कैंसिल, ऐसा नहीं है बाबू। तो सबसे पहले कॉमन लीजिए, तो क्या कॉमन लेंगे बताइए, तो कॉमन होने वाला है बाई बराबर टैन इनवर्स कितना, टैन इनवर्स, और यहां अंडर रूट, तो इन दोनों में से स्क्वायर कॉमन लीजिएगा, कितना बच जाएगा वन प्लस साइन एक्स, अरे रुक जाओ, वन प्लस साइन एक्स, नीचे कितना कॉस एक्स, दोनों का स्क्वायर भैया कॉमन ले लेंगे तो अरे कभी कभी तो हमारे साथ ही मजाक हो जा रहा है, बताइए, कॉस एक्स का स्क्वायर, अब ये स्क्वायर अंडर रूट को काट डालेगा, तो काट दो इसको, निपटा दो भाई साहब, काम का कोई मतलब नहीं है इसका। तो स्क्वायर से अंडर रूट कट गया तो कितना बचेगा one plus sine x upon कितना कॉस एक्स। अब मेन समस्या यहां आने वाली थी, तो यहां क्या आएगी समस्या आप बताओ। तो बाई बराबर कितना टैन इनवर्स, अब इसको जरा प्यार वाली निगाहों से देखो कौन सा फार्मूला पड़ रहा है बेटा ये, तो फार्मूला आप याद करते रहो, नहीं फार्मूला याद किया ना तो बड़े गड़बड़ हो जाएगी। तो कॉस को हम कितना साइन 90 माइनस थीटा यानी pi by two minus x by two लिख सकते थे, और दूसरा वन प्लस कॉसाइन को क्या लिख सकते हैं बेटा cos pi by two minus x by two. तो देखो फार्मूला अगर क्लियर है ना तो बाकी बात खत्म। अब एक और चीज, बस दो मिनट की बात है, दो मिनट में तो निपटा ही डालेंगे अपन इसको, है ना। उसके बाद हमें कौन सा चाहिए, चलो यही वाला कर लेते हैं, हटाओ। ये फार्मूला किस चीज का, तो वन प्लस कॉस थीटा कितना, तो भाई साहब टू कॉस स्क्वायर, और जो भी एंगल है उसका आधा, तो एंगल का आधा कितना हो जाएगा बताओ, ये पाई बाई टू का आधा pi by four minus x by two का आधा एक्स बाई चार। अब आगे sine x by two minus का कितना पाई बाई टू, इसका मतलब कितना हो जाएगा बेटा टू साइन, आगे कितना पाई बाई फोर इंटू कितना एक्स बाई फोर, अब कितना cos pi by four minus x by four. तो बेटा अब जगह भर गई है बहुत ज्यादा, जगह होने वाली है कम, तो कोई बात नहीं, जिसमें है दम वो कर लो सवाल। अब बाई बराबर कितना टैन इनवर्स गरीब का, ये टैन इनवर्स। अब सुनो, जो कटेगा जो मरेगा उसको काट डालते अपन, सुनो ध्यान से, ये दो वाले भैया से दो वाले भैया चलेगा। अब देखो यहां कॉस का स्क्वायर है तो स्क्वायर से ये कॉस वाले भाई साहब चले गए, तो ऊपर बच गए कॉस और नीचे बच गए साइन, तो कॉस अपॉन साइन क्या बच गए, तो लिख दो भैया फटाफट, रिस्क नहीं लेने का अपने को। तो कितना cos pi by four minus बेटा एक्स बाई फोर के होल अपॉन में, और ये एंगल है ध्यान दीजिएगा। अब ये खुद भी टैन इनवर्स का एक कितना है टर्म्स है। अब आगे कितना हो जाएगा साइन, यहां कितना pi by four minus x by four. अब जल्दी से उसको कॉपी कर लो क्योंकि जगह बची नहीं, तो क्या करेंगे हम अगले स्लाइड पे करेंगे, तो जल्दी नोट कर लीजिए बेटा, ठीक है ओके। हाँ हाँ तो बेटा ओके जल्दी से लिख लीजिएगा। अच्छा सुनो, यहाँ पे x बाई टू, तो ये वाला x बाई टू, ये ध्यान दीजिएगा, वो राइटिंग लिखते लिखते भावनाओं में गए आपके यहाँ। अब सुनो, यहां कितना हो जाएगा cos pi by four minus x by four और कितना sin pi by four minus x by four, यानी cos theta upon sin theta का फार्मूला बन गया बेटा। अब cos theta upon sin theta कितना होता है, cot theta, तो y बराबर tan इनवर्स, अब ये कितना हो जाएगा बताइएगा, कितना cos अपॉन sin, कितना cot, आगे कितना था बेटा pi by four minus x by four, नहीं है तो पीछे एक बार चेक कर लो, कितना चेक कर लिया क्या, तो पीछे कितना था बेटा pi by four minus x by four और cos अपॉन साइन यानी कितना हो जाएगा कॉट। अब जनरल नॉलेज की बात तो होनी चाहिए, हमें यहां चाहिए tan, तो कॉट आपको मालूम है कॉट कोई भी एंगल अगर होगा तो हम उसको tan में अगर चेंज करना चाहें तो पता क्या होता है, लिख सकते हैं आप, लेकिन 90 माइनस वो एंगल लिखना पड़ेगा। तो कॉट थीटा बराबर tan कितना 90 माइनस थीटा, इसका मतलब y बराबर tan इनवर्स आगे कितना बेटा, तो ये हो जाएगा कॉट, और ये कितना सा तो पाई बाई टू यानी कि 90 डिग्री माइनस आपका एंगल, और एंगल कितना बेटा ये pi by four minus x by four. तो पूरा एंगल अगर आपने लिख दिया तो क्या बचेगा y बराबर, अच्छा अब ये कॉट था, कॉट को आपको किसमें चेंज करना था tan में, तो एक बात क्या ध्यान देना, कॉट का कॉट रहेगा क्या नहीं, अब कॉट का हो जाएगा tan, तो ध्यान देना है इस बात को, कितना हो जाएगा tan, और tan से tan इनवर्स कैंसिल हो जाएगा तो बचेगा कितना बेटा x बाई टू, ये कितना है pi by two minus bracket में pi by four minus x by four. अच्छा ऐसा हुआ क्यों, तो आपको एक बात देखो, ये फार्मूला और दूसरा फार्मूला कौन सा, तो ध्यान दीजिएगा कि tan इनवर्स अगर tan यहां पे कोई थीटा रहेगा तो आंसर थीटा आने वाला है। अगर ये आपने क्लियर कर लिया, मतलब अगला आपके पास क्या बचने वाला था, tan इनवर्स से tan खत्म, अब बचेगा कितना ये थीटा, अब ये थीटा यहीं लिख देंगे। अब क्या बचेगा हमारे पास, तो y बराबर पाई बाई टू माइनस कितना पाई बाई फोर और माइनस और माइनस कितना, तो ये कितना है x है, तो x के अपॉन में चार, ठीक है ना। अब दोनों पाई बाई टू मतलब 90 डिग्री, तो देखो pi by two minus pi by four मतलब कितना, ये बताओ 90 डिग्री माइनस कितना 45 डिग्री, अब 90 में से 45 गया 45 मतलब पाई बाई फोर, बड़ा सिंपल सा चीज था। तो ध्यान दीजिए कितना पाई बाई फोर और कितना प्लस का एक्स बाई फोर, तो बाई बराबर इतना। लेकिन आपको क्या चाहिए था, क्या बाई चाहिए था, सोचो नहीं, तो पिछले स्क्रीन पे जाओ, आपको चाहिए था ये tan इनवर्स जिसको आपने बाई माना था, तो बाई बराबर ये जो आया वो सवाल है बेटा, तो ध्यान दो, तो बाई बराबर जो आया वो सवाल है, लेकिन आपको क्या चाहिए था, तो प्रश्न को हल करना था, और हल में क्या था, अवकलन करना। पिछले वाले सवाल में क्या था, अवकलन करना, क्योंकि उसी का ये पांचवा सवाल है। तो ध्यान दीजिए जो पिछले सवाल में क्या था कि जो आपको बाई दिया गया उसका अवकलन करिए। अब ध्यान दीजिए बाई बराबर ये सवाल और यही सवाल आप आगे ने सॉल्व किया है, तो ये सवाल ही रहा अभी तक, तो आपका अवकलन करना है। अब दोनों तरफ, है ना, दोनों तरफ क्या करना है, अवकलन, अवकलन करने पर, अब बताओ दोनों तरफ अवकलन करने पर क्या मिलेगा, तो ध्यान दीजिएगा y का डिफरेंशिएशन dy by D x और कितना, यहां पाई बाई फोर का zero plus one by four बाहर और x का डिफरेंशिएशन वन, यानी कितना बेटा total answer one by four. तो फाइनल आंसर एकदम ऐसा पूरा प्यार से लिख दीजिएगा बेटा कि dy by D x बराबर हमारे पास मिल गया वन बाई फोर। तो जल्दी से कॉपी कर लीजिए बेटा, शाबाश, बहुत ही बढ़िया टीम, ठीक है, जल्दी कॉपी कर लीजिए, अगले सवाल की तरफ चलते हैं। हाँ तो विद्यार्थियों अगर आपने इस चीज को नोट कर लिया है तो वक्त हो गया अगले सवाल की तरफ चलने का। तो बेटा अगला सवाल क्या था हमारे पास, लेकिन पहले मेन स्क्रीन को देख लीजिएगा। अगर ये सवाल का स्क्रीन आपको समझ में आ गया होगा और बेटा सारे स्टेप्स अगर आपने कर लिए होंगे तो बेटा आप घर पे बारी है आपको कितना इस सवाल को बार बार करने की, तो बड़ा इंपॉर्टेंट सवाल था बेटा, ठीक है। अब चलते हैं हम अगले सवाल की तरफ। अब अगले सवाल में कौन सा चीज आएगा, तो देखिए अगला सवाल है बेटा tan inverse sec x plus tan x। तो इस सवाल को हम सॉल्व करेंगे जल्दी से, लेकिन आप इसको थोड़ा सा देखिए बेटा, ओके जल्दी चेक करिए। हाँ विद्यार्थियों तो देख रहे हैं आप tan इनवर्स कितना, sec x प्लस का tan x। अब तो बेटा एक बात बताओ, sec x का टेंथ क्लास में कौन सा फार्मूला, तो sec x बराबर कितना वन अपॉन cos x, और कितना बेटा दूसरा है tan x, तो tan x बराबर क्या फार्मूला बताइए, तो sin x upon cos x। तो बेटा जी जल्दी से इस बात पे आप ध्यान दीजिएगा कि आपका जो सवाल है उसको आप y मानते हैं, और ये कितना बेटा tan इनवर्स कितना sec x plus tan x। अब मेरे बच्चे बताओ y बराबर कितना, पहले सवाल से क्या सर डायरेक्ट डिफरेंशिएशन निकालना है, तो नहीं, सबसे पहले सवाल को सॉल्व करना है इजी तरीके में। अगर सवाल आपका इजी बन गया तो डिफरेंशिएशन तो दो मिनट की बात है बेटा। अब आगे कितना tan इनवर्स, अब sec x की जगह वन अपॉन cos x, अब आगे प्लस कितना sin x के अपॉन में cos x। अब बेटा बताइए नीचे कितना जाएगा एलसीएम cos x और ऊपर कितना जाएगा वन प्लस sin x। अब ये दोनों कंप्लीट हो गए तो ये हो गया tan इनवर्स और y के बराबर, तो y बराबर tan इनवर्स। अब कितना, तो सुनिए ध्यान से, अब पहला ये टेंथ के बाद इलेवेंथ का फार्मूला नहीं, ये फिर से टेंथ का ही एक फार्मूला। तो क्या बेटा कि cos x को क्या लिखिएगा आप, तो cos x बराबर हो जाता है बेटा sin 90 माइनस थीटा, यानी पाई बाई टू माइनस कितना x। और अगर sin x हो तो इसको लिख सकते हैं cos 90 माइनस x। तो बेटा जल्दी से इसको भी ध्यान कर लीजिएगा। अब आगे सुनिएगा, अब ओके, तो कितना होगा वन प्लस, इसको कॉस अगर लिख दूं तो कितना 90 यानी pi by two minus x. अब बेटा कितना ये हो जाएगा sine pi by two minus x. अब सुनिएगा, साइन के साथ कोई एंगल हो तो अब ग्यारहवीं क्लास का एक फार्मूला काम आने वाला है कि अगर वन प्लस कॉस कोई भी एंगल हो तो कितना टू कॉस स्क्वायर उस एंगल का आधा, और अगर साइन में वो एंगल हो जाए बेटा तो टू, आगे कितना कितना आ जाएगा साइन, तो टू साइन उस एंगल का आधा और कॉस में भी उस एंगल का आधा। तो विद्यार्थियों ये याद रखिएगा। अब सुनिए उस फार्मूले की यहां क्या जरूरत है तो मैं बता देता हूं बेटा, जल्दी से आप लिख लीजिएगा, ये फार्मूले जरूर रखिएगा बेटा प्लीज, फार्मूले की बहुत ज्यादा अहमियत है मेरे बच्चे। अब बाई बराबर tan इनवर्स कितना, तो tan इनवर्स कितना बेटा वन प्लस कॉस थीटा, यानी कि एंगल में यहां क्या होने वाला है तो टू, टू के बाद कितना कॉस थीटा यानी कितना टू कॉस स्क्वायर, जो भी एंगल है उसका आधा। अब सुनिएगा, कोई एंगल अगर है हमारे पास कितना, तीसरा पॉइंट लिख दिएगा कि pi by two minus x है, अगर इसका आधा करना चाहे यानी हाफ करना चाहे तो pi by two upon two यानी pi by four minus x के अपॉन में दो हो जाएगा बेटा, तो pi by four minus x by two, तो यहां कितना बेटा pi upon four minus x upon दो, और कितना बेटा दो कितना साइन एक्स बाई टू, क्या कि वही एंगल देखो इसमें भी है pi by two minus x, तो यानी कितना pi by four minus x by two, और कितना बेटा कॉस में पाई बाई फोर माइनस का एक्स अपॉन दो। अब ये अगर क्लियर हो गया है तो हम आगे चल के जल्दी से देखेंगे। तो बाई बराबर कितना हो जाएगा tan इनवर्स, tan इनवर्स ये कितना दो से दो कट गया, और कितना हो गया बेटा दो से दो कट गया, कॉस से कॉस कट गया तो ऊपर बच गया कॉस, और कितना pi upon four minus x upon दो। अब नीचे कितना बेटा साइन के अपॉन में कितना pi by four minus x upon दो। अगर ये दोनों चीजें याद हो गई तो देखो दो से दो कट गया और कॉस स्क्वायर का एक कॉस से नीचे का एक कॉस कट गया तो नीचे ऊपर क्या बच गया, ऊपर बच गया एक कॉस और नीचे बच गया एक साइन, तो कॉस अपॉन साइन कॉट, तो बाई बराबर कितना कॉट, अच्छा पहले तो tan इनवर्स है ना, तो tan इनवर्स कॉट और यहां पे कितना पाई बाई फोर माइनस कितना बेटा एक्स बाई दो। अब इस कॉट को अगर tan बनाना है तो यहां पे क्या लिखना पड़ेगा 90 माइनस थीटा, तो 90 माइनस थीटा की वैल्यू कितना बेटा पाई बाई फोर माइनस का कितना एक्स बटा दो। अब आगे कितना है tan इनवर्स अब y बराबर tan इनवर्स से tan कट जाएगा, अब बचेगा नहीं, तो y बराबर कितना, दोनों कट गए तो बचेगा बेटा कितना, पाई बाई टू माइनस कितना, पाई बाई टू माइनस कितना बेटा, तो पाई अपॉन में चार माइनस एक्स के अपॉन में दो। अब सुनिएगा, तो y बराबर कितना, पाई के अपॉन में दो माइनस कितना बेटा, pi by four minus minus plus x के अपॉन में दो। अब y बराबर क्या बचेगा वो देख लीजिएगा, तो pi by two minus pi by four, pi by two मतलब 90 डिग्री और पाई बाई फोर मतलब 45 डिग्री, तो 90 में से 45 यानी 45 गया तो 45 बचेगा। अब अगर ये 45 बचता है इसका मतलब इसको फिर से पाई बाई फोर लिखा जा सकता है। अब इसको चाहो तो यहीं लिख देता हूं मैं, पाई बाई फोर बचेगा और आगे प्लस में एक्स बाई दो। अब इसको मैं अगले स्क्रीन पे लिख देता हूं, है ना, बाई बराबर pi by four plus x by two. तो बाई बराबर, बाई बराबर कितना बेटा बताइए जल्दी, बाई बराबर पाई बाई फोर प्लस का एक्स अपॉन दो। तो अब हमें चाहिए डिफरेंशिएशन, तो d upon d x both side यानी कि दोनों तरफ लेने पे अब क्या हो जाएगा बेटा, तो d अपॉन डी एक्स किसका बेटा, बाई का, तो बराबर डिफरेंशिएशन हो जाएगा किसका, एक बार पाई बाई फोर प्लस कितना एक्स बाई दो का, इसका मतलब कितना हो जाएगा d अपॉन डी एक्स किसके बराबर बेटा बताओ, पाई अपॉन फोर प्लस कितना d अपॉन डी एक्स कितना बेटा, तो x के अपॉन में दो। अब ये कितना जाता है dy upon d x, कितना बेटा dy upon d x. अब ये कितना पाई बाई फोर का डिफरेंशिएशन कांस्टेंट है जीरो, अब कितना प्लस का वन बाई टू बाहर और x बचेगा उसका डिफरेंशिएशन मल्टीप्लाई में इसके वन। अच्छा तो ये मल्टीप्लाई लिखने की जरूरत तो नहीं है, ठीक है ना, आप समझ गए होंगे। अब ये मिटा दिया मैंने, है ना, तो इसका डिफरेंशिएशन वन मतलब आपका dy upon d x final answer क्या, तो one by two into one, one by two और कितना मल्टीप्लाई में कुछ है क्या, तो वन था तो वन बाई टू हो गया। अब ऐड में क्या है जीरो, तो जीरो ऐड करने में कोई फर्क पड़ेगा नहीं, तो फाइनल उत्तर प्राप्त हुआ बेटा जी वन बाई टू। तो जिन विद्यार्थियों को यह सवाल आपको क्लियर हो गया तो जल्दी से नोट डाउन कर लीजिए, क्योंकि सवाल बड़ा इंपॉर्टेंट है और एग्जाम में आने के भी चांसेस हैं। तो अगर ये आपको क्लियर है तब हम चलेंगे अगले स्क्रीन के ऊपर। अब जो हमारा अगला स्क्रीन था वो क्या था बेटा, तो आपको ये वाला क्लियर था, अगर ये क्लियर है तो हम मिटा रहे हैं और अगले सवाल की तरफ चलते हैं। अच्छा नोट्स कर लीजिएगा बेटा, ये जो नोट अगर आपने कर लिया ना तो आप समझ लीजिए बहुत सारे सवाल बच जाएंगे। अच्छा सवाल देख रहे हैं सातवां क्या है, tan inverse under root one plus x square plus का एक्स, समझ गए। तो tan इनवर्स में अंडर रूट वन प्लस कितना एक्स स्क्वायर प्लस का एक्स। अब आपको मैं कुछ हिंट देना चाहता हूं कि अच्छा सवाल मैं ना यहीं रखना चाहता हूं, सुनो ध्यान से, सवाल अगर यहीं रह गया तो क्या होगा, तो वन प्लस एक्स स्क्वायर के लिए एक कंडीशन बताता हूं।
कितना था, वन प्लस एक्स स्क्वायर और आगे प्लस में एक्स था, ठीक है ना। तो पहले मुझे सिर्फ इसके लिए काम करना है कि वन प्लस एक्स स्क्वायर हुआ तो क्या। तो सुनिएगा, यदि ऐसा हो, इफ ऐसा है, देन आप याद कर लो कि x बराबर आपको क्या लेना है, तो tan थीटा लेना बेटा। क्या लेना है, tan थीटा लेना है। कितना लेना है, tan थीटा। अब सुनो, थीटा यहीं रह जाए तो tan इधर आ जाएगा, मतलब हो जाएगा tan inverse x, tan inverse x ऐसा। इफ ऐसा है देन ऐसा। अब सुनिएगा, ये तो कुछ भी नहीं था, अभी सवाल ऐसा हो जाएगा, इसका मतलब कभी अंडर रूट के अंदर वन प्लस एक्स स्क्वायर है, इसका मतलब अंडर रूट के अंदर वन प्लस एक्स की जगह अगर tan थीटा पुट कर दिया जाए तो वन प्लस tan थीटा का स्क्वायर हो जाएगा, यानी कितना under root one plus tan square theta हो जाएगा। अब one plus tan square theta दसवीं कक्षा में वापस जाइएगा तो हो जाता बेटा सेक स्क्वायर थीटा, कितना, सेक स्क्वायर थीटा। अब सेक स्क्वायर थीटा का अंडर रूट कितना हो जाता बेटा, सेक थीटा। अच्छा, सेक स्क्वायर थीटा का अंडर रूट ना, तो ध्यान दीजिए कितना, सेक थीटा। तो ये अगर आपको पता है तो बहुत अच्छी बात है, अगर नहीं पता था तो ध्यान कर लीजिए, इनवर्स ट्रिग्नोमेट्री आपको एक बार और रिवाइज कर लेना चाहिए। तो पूरा वीडियो जाके देखिए इनवर्स ट्रिग्नोमेट्री का, और इनवर्स ट्रिग्नोमेट्री में आपको ऐसे वाले बहुत सारे सवाल मिल जाएंगे। तो अब अगर आपको x का रिवीजन क्लियर है तो हम चलते वापस सवाल के ऊपर। क्यों? क्योंकि आपको क्या लेना था, वन प्लस एक्स स्क्वायर ऐसा। तो अच्छा, ये प्लस एक्स अभी हटा दे रहा हूं, क्यों? क्योंकि प्लस एक्स पिछले वाले सवाल में दिया हुआ था ना, लेकिन ऐसी समस्या को सॉल्व ऐसे किया जाता है, इस बात का ध्यान रखिएगा। तो चलिए स्टार्ट हो जाइए बेटा, आइए। तो ऐसा जब भी सवाल है तो लेट कितना, पहले तो क्या हो जाएगा बेटा, पहले बाई बराबर अंडर रूट में वन प्लस, अच्छा अरे tan इनवर्स भी तो है, tan इनवर्स कहां चला गया, तो tan इनवर्स अंडर रूट के अंदर वन प्लस एक्स स्क्वायर और कितना प्लस का एक्स। अब आगे क्लियर है। अब हम मानेंगे कि क्या है हमारे पास, बताइए। तो हमारे पास क्या है, मान लीजिए नहीं है नॉलेज, लिख दो यहीं पे, एक ब्रैकेट बना दो कि लेट भाई साहब x बराबर कितना, tan थीटा, x बराबर tan थीटा। तो थीटा बराबर कभी जरूरत पड़ेगी तो tan वाले भैया इधर जाएंगे तो कितना हो जाएगा, tan इनवर्स x, ठीक है ना, tan इनवर्स x। अब x बराबर tan थीटा, इसका मतलब अंडर रूट में one plus x square, under root में वन प्लस एक्स स्क्वायर है ना, तो वन प्लस एक्स स्क्वायर इसका मतलब कितना, अंडर रूट में कितना, one plus tan square theta, इसका मतलब कितना, अंडर रूट में कितना, सेक स्क्वायर थीटा, यानी कितना बेटा, सेक थीटा। तो ये वाला भी टर्म्स आपको क्लियर होना चाहिए।
तो ये लेट ले लिए, देन ऐसा हो जाएगा। तो ये दो चीजें आप ध्यान में कर लीजिए। अगर ये दो चीजें आपको ध्यान में है तो ये सवाल 80% समझो यही सॉल्व हो गया। अब सुनो कैसे, तो सुनिएगा क्या हो जाएगा बेटा। तो y बराबर कितना, y बराबर, ध्यान दीजिए, y बराबर tan इनवर्स, tan इनवर्स आगे कितना बेटा, tan इनवर्स के बाद, अरे थोड़ा इनवर्स भाई साहब जल्दी से लग जाइए ढंग से, तो tan इनवर्स कितना आगे वन प्लस, इस पूरे गरीब की जगह वन प्लस एक्स स्क्वायर, तो वन प्लस एक्स स्क्वायर की जगह कितना सेक थीटा डायरेक्ट लिख सकते हैं, अब लिखने की जरूरत नहीं है तो लिख दो सेक थीटा प्लस एक्स की जगह क्या लिया था tan थीटा, तो लिख दीजिएगा tan थीटा। अब कितना y बराबर कितना बताओ tan इनवर्स, ठीक है, सेक थीटा मतलब one upon cos theta plus कितना साइन थीटा अपॉन कितना कॉस थीटा। अब तो आपको ये ध्यान हो गया होगा कि ऐसा सवाल कर ही चुके हैं, तो ध्यान दो tan inverse sec theta plus tan theta. एक मिनट सवाल को वापस लेके जाता हूं, क्या ऐसा सवाल कर चुके? तो देखो tan inverse sec theta plus tan theta, but यहां पे एक्स था, इतनी सी बात थी ना, तो यही सवाल तो आपने किया बेटा। तो अब यही सवाल ड्राइव होकर के ऐसा बन गया है और ऐसा वाला सवाल तो आपका किया हुआ है, तो लो अब समस्या तो बचेगी ही नहीं। मतलब ये सवाल हो गया कॉस प्लस कॉस कितना कॉस थीटा और ये कितना वन प्लस साइन थीटा। अब y बराबर कितना हो जाएगा tan इनवर्स, tan इनवर्स कितना बताओ, अब इस पूरे की जगह कितना हो जाएगा, तो one plus sine theta upon cos theta. अब इसकी जगह मैं आपको तोड़ के बताता हूं कि इजिली टर्म्स में क्या होता है, ध्यान दीजिएगा। वन प्लस कितना sine theta upon cos theta, तो देखो अगला रफ वर्क कितना वन प्लस कितना था साइन थीटा अपॉन कितना कॉस थीटा। अगर ऐसा हो जाए तो इसकी जगह क्या लिखते हैं वन प्लस कॉस को क्या लिख सकते हैं 90 minus theta pi by two minus का कितना थीटा। अब ये कितना हो जाएगा वन, ये कॉस थीटा, तो इसको लिख सकते हैं कितना, सबसे पहले तो ऐसे लिखो कॉस की जगह कितना साइन और 90 minus theta pi by two minus का थीटा बराबर कितना हो जाएगा, तो वन प्लस कॉस थीटा मतलब टू कॉस स्क्वायर, अब जो भी थीटा है उसका आधा मतलब पाई बाई टू का आधा pi by four minus theta by two, है ना। अब आगे ये कितना बेटा two sine theta by two यानी two sine theta by two cos कितना थीटा बाई टू। अब ये कितना है बेटा पाई बाई फोर माइनस का कितना, ये थीटा का आधा तो थीटा बाई टू, फिर पाई बाई टू का आधा मतलब पाई बाई फोर माइनस कितना थीटा बाई टू। अब जो कट रहा है ना उसको काट दो, दो से दो कट गया, कॉस से कॉस कट जाएगा तो ऊपर बचेगा कॉस, तो कॉस पाई बाई फोर माइनस का थीटा बाई टू, और नीचे कितना बच जाएगा बेटा साइन कितना पाई बाई फोर माइनस कितना थीटा बाई टू। अब जैसे ही कॉस अपॉन साइन आया तो इसको क्या लिख सकते हैं कॉट, आया कितना cot pi by four minus theta by two. तो अब ध्यान दीजिएगा इसकी जगह cot pi by four minus theta by two रखा जा सकता है कितना इस पूरे टर्म्स की जगह, तो कॉट इस पूरे की जगह कितना cot pi by four minus कितना बेटा थीटा बाई टू। अब अगर ये क्लियर है तो कॉट को हम यहां tan में चेंज कर देंगे तो बाय बराबर ये कितना हो जाएगा tan इनवर्स, कॉट की जगह भी अगर tan चेंज कर देंगे तो यहां पे हमारा एक टर्म चेंज हो जाएगा, तो पाई बाई टू माइनस जो भी एंगल है उसका आधा यानी pi by four minus theta by two. तो सुनो tan इनवर्स से tan कैंसिल आउट हो गया तो बाई बराबर क्या बचेगा सिर्फ इतना आंसर, जिसमें पाई बाई टू मतलब 90 माइनस फोर्टी फाइव यानी 45 यानी पाई बाई फोर माइनस और माइनस प्लस यानी कितना थीटा बाई टू। तो बाई बराबर pi by four plus theta by two आया है। इसका एग्जैक्टली मतलब क्या आया है बेटा कि बाई बराबर आपका सवाल कौन सा था, तो व्हाइट कलर से लिख लेते हैं फाइनली, तो कितना पाई बाई फोर का pi by four plus one by two का वन बाई टू और थीटा की जगह मेरी जान क्या है तो tan इनवर्स एक्स। तो मेरे बच्चे इसकी जगह कितना है tan इनवर्स एक्स। अब अगर ये क्लियर है कि वन बाई टू इंटू कितना tan इनवर्स एक्स, ठीक है ना, one by two into tan inverse x किधर है बेटा, तो वन बाई टू ये वाला और थीटा की जगह tan इनवर्स एक्स। अब सुनिए तो इसका डिफरेंशिएशन कितना बताओ, इसका फाइनली डिफरेंशिएशन कितना हो जाएगा बताइए। तो सुनिएगा बाई का डिफरेंशिएशन dy upon dx, सुनो ध्यान से, पाई बाई फोर का जीरो कोई फर्क नहीं पड़ता, पाई बाई फोर का जीरो, तो ये कितना हो जाएगा बताओ वन बाई टू ब्रैकेट ले लो, tan इनवर्स एक्स का कितना one upon one plus x square. तो एक बात क्या समझे आप, क्या आपको डिफरेंशिएशन में जो नहीं, हमको प्रॉब्लम है किसी में साइन इनवर्स एक्स को तोड़ने में, कि हमारा साइन इनवर्स एक्स का इतना बड़ा सवाल इतना छोटा कैसे होगा। तो कैसे करेंगे सुनो, tan इनवर्स ये पूरा सवाल सबसे पहले लीजिए, पूरा मेथड लगाइए। इनवर्स ट्रिग्नोमेट्री आपको आनी चाहिए थी, इनवर्स ट्रिग्नोमेट्री नहीं आती है तो कोई बात नहीं, हम आपको पूरा सॉल्व करके देते हैं। हम आपसे कभी ये नहीं मांगेंगे कि tan इनवर्स इतना बराबर ये डायरेक्ट व्हाइट का व्हाइट में आंसर लाके दीजिए, ये सवाल का फाइनली आंसर सवाल में दीजिए। हम बेटा जितने भी क्वेश्चंस कराएंगे लगभग सारे के सारे सवाल आपको हम करके देंगे। अब एक और खास बात, तो अगर इसका उत्तर प्राप्त करना था तो मतलब सवाल को ही इजी करना था पहले। अब सवाल यहां देखिए आ गया, सवाल के बाद डिफरेंशिएशन, देखो बाई मतलब सवाल, तो differentiation dy by dx एक ही लाइन का आंसर है। तो इतनी दिक्कत क्या थी, मतलब आप सवाल सॉल्व नहीं कर पा रहे थे। तो सवाल सॉल्व करिए, उसके लिए मैंने आपको हिंट जो दिया है इस हिंट्स का ध्यान रखिए, क्या क्या आपको इसमें हेल्पफुल है, जो जो नहीं आता है प्लीज एक बार और देख लीजिएगा। अब वापिस स्क्रीन पे चलते हैं और आपको एक बात बताता हूं, अगर अभी तो ये साफ हो गया होगा दिमाग में, अब जल्दी से इसको नोट कर लीजिए। अब मैं चाहता हूं tan इनवर्स की जगह कॉट इनवर्स आ जाए, तब क्या, tan इनवर्स की जगह कॉट इनवर्स आ जाए तब क्या होगा, इसको भी एक बार चेक कर लेते हैं, है ना। तो देखो बेटा सवाल चेंज कर ले, यानी सॉल्यूशन लगभग सेम टू सेम रहेगा, आपके पास क्या चेंज हो जाएगा उसको देखना। तो जिसको इसका सॉल्यूशन आ गया ना, तो तीन सवाल तो फ्री में करके लेके जाएगा, तीन सवाल। अब देखो पहला सवाल ये, दूसरा सवाल बताओ, सिर्फ थोड़ा थोड़ा चेंज करेंगे आंसर खत्म। तो ध्यान दीजिएगा, tan इनवर्स की जगह भाई साहब अगला सवाल आ जाइए, आ गए कितना, देखो सेम है सवाल, देखो under root one plus x square plus का एक्स, बट कॉट इनवर्स की जगह tan इनवर्स था पहले, अब tan इनवर्स की जगह कौन आ गया, कॉट इनवर्स। मतलब आपके सवाल में क्या चेंज है, तो कुछ खास चेंज नहीं है। तो tan इनवर्स की जगह ये मिटा दिया जाए तो कितना, सिर्फ इतना ना, तो इसकी जगह क्या लिख देंगे बेटा अपन, cot inverse x, cot inverse, और बाकी सेम टू सेम। अब यहां पे x बराबर कितना, हम x क्या ले ले रहे हैं बताओ, तो इस पूरे सवाल में क्या करना आपको, x बराबर, फिर यहां हटा देना है। अब यहां पे जो x था उसकी जगह tan थीटा आ जाएगा। अब ध्यान दीजिए क्या आने वाला है, इस बात को आप सवाल में लिख लीजिएगा। सुनिएगा, x बराबर कितना बेटा, तो x बराबर आप ले लेंगे कितना, x बराबर कितना, वन प्लस, अच्छा one plus x square theta ना, तो हमेशा वही लेना था आपको, tan थीटा ही, कोई आपको अलग से सॉल्व करने की जरूरत नहीं, ठीक है ना। अब सुनिएगा, तो tan इधर आ जाएगा तो कितना जाएगा, tan इधर आ जाएगा तो कितना जाएगा, tan इनवर्स x, तो one plus same tan square theta मतलब कितना, सेक स्क्वायर थीटा। अब सेक स्क्वायर थीटा वापस कितना, सेक थीटा, कोई दिक्कत नहीं। तो मतलब जो सवाल में लिया मैंने अभी वही वही, वही लिया। अब यानी कितना, tan इनवर्स की जगह क्या हो जाएगा बेटा, तो tan इनवर्स की जगह बस अब यहां पे कॉट इनवर्स आ जाएगा, कितना, कॉट इनवर्स। tan इनवर्स की जगह कितना है, कॉट इनवर्स। फिर tan इनवर्स की जगह कितना बेटा, कॉट इनवर्स। tan इनवर्स की जगह कितना है, कॉट इनवर्स। तो सवाल में कुछ नहीं है खास, यही चेंज होना था। अब कॉट इनवर्स, अब सुनिएगा एक बड़ी खास बात बता रहा हूं, सुनिए क्या, तो वन प्लस एक्स स्क्वायर बराबर सेक थीटा और यहां tan theta, same one upon cos theta sine upon cos theta, कोई फर्क नहीं पड़ा। अब आगे one plus sine theta upon में कॉस थीटा। अब सुनिएगा, one plus sine theta upon cos theta कितना, cot 45 minus theta by two. अब यहां पे कॉट से कॉट डायरेक्ट कर जाएगा, तो इसको चेंज करने की जरूरत है क्या, इसको बस अब कोई जरूरत नहीं है। अब जब इसको जरूरत नहीं है तो आपके सवाल में क्या चेंज आएगा, ये माइनस का माइनस ही रह जाएगा। अब माइनस का माइनस रह जाएगा तो यानी सवाल आप कितना ऐसा हो जाएगा, थीटा हाफ का हाफ, थीटा की जगह कितना tan इनवर्स एक्स। अब सवाल में क्या चेंज, तो कोई चेंज खास नहीं, इसका डिफरेंशिएशन जीरो ना था, तो ये जो माइनस था ना बेटा, तो बस माइनस एक्स्ट्रा आपका आने वाला है। तो सवाल पहला अगर आप बहुत अच्छे से कर दे तो सेकंड वाला सवाल आपका आराम से बन जाता। तो बेटा जल्दी से देख लीजिएगा, इसको भी नोट डाउन कर लीजिएगा। फिर से बता देता हूं क्या, cot inverse one plus x square plus का x, इसका मतलब कितना, x बराबर tan थीटा ले लेंगे तो tan इनवर्स x बराबर थीटा हो जाएगा। अब जहां पे वन प्लस एक्स स्क्वायर हमें पुट करना था तो x की जगह tan square theta, tan theta put करेंगे तो वन प्लस tan स्क्वायर जो कि सेक स्क्वायर हो जाएगा और सेक स्क्वायर का अंडर रूट कितना, सेक थीटा बचेगा। तो पूरे वाले सवाल में देखिए वन प्लस एक्स स्क्वायर की जगह सेक थीटा और यहाँ पे x की जगह tan थीटा पुट कर दिया। अब आगे यहां कितना हो जाएगा बेटा, वन अपॉन कितना, ये cos थीटा प्लस कितना साइन अपॉन कॉस थीटा। अब ध्यान दीजिएगा कि one plus sine theta upon cos theta. अब ध्यान दीजिए वन प्लस साइन थीटा को हमने कितना पीछे तोड़ के रखा था फार्मूले में, तो डायरेक्ट फार्मूला होता है cot 45 minus theta by two. अब ध्यान दीजिएगा कॉट से कॉट कट गया, pi by four minus theta by two. अब थीटा की वैल्यू कितना, तो थीटा की वैल्यू tan इनवर्स एक्स, ये उठाया और यहां पुट कर दिया, तो कितना हो जाएगा बेटा pi by four minus half of tan inverse x, pi by four का डिफरेंशिएशन जीरो, कोई जरूरत नहीं है। अब कितना माइनस हाफ माइनस हाफ इधर और tan इनवर्स एक्स का differentiation one upon one plus x square. तो आपको इस पूरे सवाल का एक सॉल्यूशन मिल गया। अब मैं चाहता हूं कि पिछले वाला सवाल सेम टू सेम रहे, बट यहां प्लस की जगह माइनस हो जाए, फिर क्या उसको भी चेक कर लें, तो आओ बेटा एक बार उसको भी चेक कर लिया जाए। तो जल्दी से टीम इस सवाल को कॉपी कर लीजिएगा बेटा। ओके, अगर आपने कॉपी कर लिया है तब हम चलते हैं अगले सवाल की तरफ और देखेंगे कि उसमें क्या चेंज होने वाला है। तो उसमें भी कोई खास चेंज नहीं होगा बेटा, कोई खास चेंज नहीं होगा। देखिए सवाल tan inverse one plus x square minus x है, तो ध्यान दो यह कितना आप सवाल, अब बताओ फिर वापिस tan इनवर्स, तो सवाल में कुछ खास नहीं है बेटा। देखो यहां पे आपको ज्यादा झंझट पालना ही नहीं है, सवाल 80% पूरा सेम टू सेम रहता है, 80% सेम टू सेम। तो बचता क्या है बेटा, तो tan इनवर्स का tan inverse, tan inverse x का tan inverse, tan inverse x का tan इनवर्स और tan इनवर्स x का tan इनवर्स। तो चेंज जो होना है सेम, बस प्लस की जगह यहां माइनस होने वाला था, माइनस, तो प्लस की जगह बेटा यहां पे कितना माइनस होने वाला था, माइनस माइनस माइनस। अब सुनिएगा ध्यान से, अब यहां पे कुछ चेंज हो जाएगा। अब क्या चेंज होगा वो भी हम देख लेते हैं, लेकिन सुनिएगा कंसंट्रेशन बना के रखिएगा। तो देखो x की जगह ऑलवेज tan थीटा लेना था, क्योंकि वन प्लस एक्स स्क्वायर का कंडीशन ही होता है कि x equal to tan theta, तो थीटा बराबर tan इनवर्स x, फिर वन प्लस एक्स स्क्वायर, तो वही one plus tan square theta sec square theta का अंडर रूट कितना sec theta, sec theta put कर दिया यहां पे, और माइनस एक्स की जगह tan theta, one upon cos theta minus sine upon cos theta. अब कॉस एलसीएम हो जाएगा तो one minus sine theta, one minus sine theta, क्या तो वन माइनस साइन थीटा वाले टर्म्स में एक बार ऊपर आ जाते हैं बेटा जी, तो क्या होगा। अब देखिए अगर यही वाला सवाल ऐसा हो जाता कि वन माइनस साइन थीटा के अपॉन में कॉस थीटा, तो कितना हो जाएगा बेटा, कितना हो जाएगा, पहले तो इसको चेंज कर देना है, क्या कितना कि वन माइनस का जगह माइनस, फिर ये कितना हो जाएगा कॉस 90 माइनस थीटा, तो पाई बाई टू माइनस का थीटा अपॉन ये कितना कॉस थीटा, इसको चेंज कर दीजिए साइन में, तो पाई बाई टू माइनस का थीटा। अब देखिएगा बेटा, अब ये कितना वन माइनस कॉस थीटा मतलब कितना टू साइन स्क्वायर, जो भी एंगल है उसका आधा, तो पाई बाई फोर माइनस का थीटा बाई टू। अब ध्यान दो, साइन थीटा टू साइन कितना, जो भी एंगल का आधा इंटू कॉस, फिर एंगल का आधा, यानी कितना pi by four minus theta by two, फिर कितना pi by four minus theta by two. अब देखो दो से दो कटेगा, अब साइन कटेगा ऊपर बेटा, पहले कॉस कटता था अब साइन कटेगा, तो साइन से एक साइन कटेगा, ऊपर बचेगा एक sine pi by four minus कितना बेटा थीटा बाई टू अपॉन में कितना कॉस, एक साइन बचेगा तो नीचे बचेगा cos pi by four minus कितना थीटा बाई टू। अब देखो साइन अपॉन कॉस कितना बचेगा tan pi by four minus theta by two. अब मेरे विद्यार्थियों tan pi by four minus theta by two, इसका मतलब ये जो सवाल था इस पूरे की जगह tan pi by four minus theta by two. अब ध्यान दीजिएगा tan इनवर्स से tan cancel out, pi by four minus theta by two same to same, theta की वैल्यू वही थी tan इनवर्स एक्स, तो कितना हो जाएगा pi by four minus half of tan inverse x. अब पाई बाई फोर का डिफरेंशिएशन जीरो और ये कितना हो जाएगा माइनस वन बाई टू फिर बाहर, और tan इनवर्स एक्स का डिफरेंशिएशन कितना one upon one plus x square. तो इन सवालों में बड़ी सिमेट्री होती है, अगर आपको एक बन गया ना तो दो तीन चार आपको फ्री में बन जाने, लेकिन कंसंट्रेशन एकदम फोकस बना होना चाहिए, आपका दिमाग कभी इधर उधर नहीं हिलना चाहिए पढ़ाई के वक्त। अगर आपने ये तीनों एक साथ सवाल कर लिए तो आपको ज्यादा टाइम नहीं लगना है। पहला सवाल दो से चार मिनट, उसके बाद दो दो मिनट के अंदर सारे सवाल सॉल्व हो जाने हैं। तो विद्यार्थियों जल्दी से आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। अब हम चलेंगे अगले सवाल की तरफ। अब अगला सवाल क्या होगा तो जल्दी से करते हैं, इसको मिटा दें बेटा, शाबाश, ठीक है। तो टीम नौवे के बाद दसवां सवाल क्या है हमारे पास, तो क्या बात है सर, बड़ा ही अद्भुत सवाल है। अब तो सर एक्स से भी नीचे डिवाइड हो रहा है, कोई बात नहीं, ट्राई करके देखते हैं। अब आगे देखिएगा, हाँ तो one plus x square minus का वन के होल अपॉन में एक्स है। अब कुछ करना चाहते हैं सॉल्व कर लेते हैं। आइए, हमेशा एक ही रूल है, लेट, अच्छा पहले तो बाई ले लो, सबसे पहले तो बाई ले लो सवाल को, है ना, कितना बाई ले लिया जाए। अब बाई बराबर, इसका मतलब बाई बराबर, तो सबसे पहले लिख लो कि माना कि बाई बराबर ऐसा tan इनवर्स, अब इसमें चाहिए स्पेस, क्या चाहिए, स्पेस चाहिए, तो under root one plus x square minus का वन अपॉन कितना एक्स है। अब यहां पे हमारा अपना खुद का कार्यक्रम कि एक्स बराबर क्या मानेंगे और क्या सॉल्व होके आएगा। तो बेटा जी जल्दी से ले लीजिए अगला सवाल। तो लेट मानिए कि लेट कितना <clears throat> x बराबर tan थीटा, तो थीटा बराबर कभी बनेगा तो कितना हो जाएगा, tan इधर आ जाएगा तो tan इनवर्स x। अब आगे, अब हमारे पास कितना है, इसका मतलब अगर under root one plus x square लेके आना है तो under root one plus x की जगह कितना बेटा tan थीटा, तो tan स्क्वायर थीटा यानी कितना बेटा under root sec square theta, वही बाकी चीजें हो रही है तो कितना बचेगा सेक थीटा। अब ध्यान दीजिए, अब ये बन गया, अब हम आगे सॉल्व करेंगे। अब आगे क्या सॉल्व होगा वो देख लीजिए। तो बेटा y बराबर, तो मेरे स्टूडेंट्स, तो tan इनवर्स, tan इनवर्स का tan इनवर्स आगे कितना जल्दी बताइए, वन प्लस एक्स स्क्वायर, तो under root one plus x square इसकी जगह क्या लिखेंगे, direct sec theta, sec theta minus का वन, ओके, एक्स बराबर कितना, एक्स बराबर कितना लिया था tan थीटा, तो ये tan थीटा। अब सुनो, y बराबर tan inverse sec theta, sec theta को क्या लिख सकते हैं बताओ, सेक थीटा का एक फार्मूला होता था, याद है किसी को, सेक थीटा बराबर वन अपॉन कॉस थीटा होता है, याद है, माइनस वन हो गया, अपॉन में sine theta upon cos theta होता है, कितना होता है बेटा कॉस थीटा। तो अब देखो ये कितना हो जाएगा, y बराबर tan इनवर्स, ये ओपन करिएगा तो ये बच जाएगा वन माइनस कॉस थीटा के अपॉन में कितना बेटा कॉस थीटा। अब नीचे कितना sine theta upon cos theta, तो साइन थीटा के अपॉन में कॉस थीटा। अब एक बात आपको बताऊं, सुनिएगा, अपॉन वाला कॉस थीटा और अपॉन वाला कॉस थीटा कट जाने वाला है, तो क्या बचेगा फाइनली देखो, y बराबर tan इनवर्स वन माइनस ऊपर बचेगा कॉस थीटा, अपॉन में नीचे बचेगा कितना साइन थीटा। अब सुनिएगा, तो y बराबर tan इनवर्स, tan इनवर्स कितना बताओ, तो वन माइनस कितना कॉस थीटा, तो वन माइनस कॉस थीटा का फॉर्मूला कितना है बताओ, टू साइन स्क्वायर जो भी थीटा है उसका आधा, पक्का, वन माइनस कॉस थीटा बराबर कितना, जो भी फार्मूला है उसका आधा, लेकिन किसमें two sine square theta by two में, और साइन थीटा बराबर two sine theta by two cos theta by two. अब ध्यान दीजिएगा, अब हमें जगह चाहिए नहीं, लेकिन फिर भी यहां पे देखो दो से दो कट जाएगा, साइन से एक साइन कट जाएगा, बचेगा ऊपर साइन और नीचे बचेगा कॉस, तो ऊपर साइन थीटा बाई टू बचेगा और नीचे कॉस थीटा बाई टू बचेगा। तो बेटा अगला सवाल ले लिया जाए। अच्छा देखो एक पीछे लिखा था उसको मिटा दूं, है ना, चलिए अब सुनिएगा क्या है। तो बाई बराबर टेन इनवर्स, बाई बराबर टेन इनवर्स, तो बाई बराबर टेन इनवर्स, ऊपर क्या बच रहा था वो देख लीजिए, ऊपर बच रहा था कितना, साइन थीटा बाई टू, नीचे कॉस थीटा बाई टू, तो sine theta upon two upon में कितना कॉस थीटा अपॉन टू। अब साइन अपॉन कॉस कितना हो जाएगा बताओ, साइन अपॉन कॉस कितना टेन थीटा अपॉन टू, और आगे कितना, ये लीजिए टेन इनवर्स, तो बाई बराबर कितना बेटा, ये हो गया टेन इनवर्स से टेन इनवर्स कट जाएगा तो पूरा खत्म, बचेगा थीटा बाई टू, तो बाई बराबर कितना हाफ ऑफ थीटा। और सुनिए बैक जाता हूं मैं और देखो थीटा की वैल्यू क्या था, तो टेन इनवर्स एक्स, तो बाई बराबर कितना था बेटा टेन इनवर्स एक्स, कितना टेन इनवर्स एक्स, तो बाई बराबर half of tan inverse x. लेकिन बाई बराबर half of tan inverse x, तो इसका डिफरेंशिएशन कितना, तो डिफरेंशिएशन लिख लो मेरे बच्चे, तो dy by dx, dy upon dx बराबर कितना हो जाएगा, हाफ बाहर, इधर भी d अपॉन डी एक्स और कितना tan इनवर्स x का, tan इनवर्स x का डिफरेंशिएशन तो याद कर लो, one upon one plus x square और आगे वन बाई टू, अब इधर dy by D x, तो dy upon D x बराबर कितना, half of one upon one plus x square, तो वन इंटू वन वन और टू टाइम्स ऑफ कितना हो गया वन प्लस एक्स स्क्वायर। तो बड़ा ही सुंदर ये आपको उत्तर प्राप्त हुआ है। तो विद्यार्थियों बोलते ना बार बार प्रैक्टिस मेक्स मैन परफेक्ट, तो बिल्कुल विद्यार्थियों practice makes all species perfect, यानी कि दुनिया के सारे लोग या सारे स्पीसीज अगर प्रैक्टिस करते रहे बार बार तो वो परफेक्ट हो जाएंगे। तो आपके लिए भी यही चीज लागू होता है कि आप भी बार बार प्रैक्टिस करें और आप भी परफेक्ट बन जाएं। अब हम करेंगे अगला सवाल, अगर ये क्लियर है तब। अब देखिएगा क्लीन कर दें, ठीक है बेटा। चलिए सवाल एकदम होते रहना चाहिए, सवाल अगर आपने कर लिया ना तो फिर समझो कि कोई जवाब का दिक्कत नहीं आएगा, ठीक है ना। अब सुनिएगा, तो tan inverse under root one plus x square minus one upon x, इसका डिफरेंशिएशन क्लियर है। अब सुनिए, अब अगर हमने इसको क्लियर कर दिया तो क्या मिलेगा, तो ये बात ध्यान दीजिएगा। अगला सवाल क्या है सर, दस के बाद ग्यारह, ओहो देख रहे हो क्या है, सुनो tan inverse one plus x square minus one upon x, और यहां कितना वन प्लस एक्स स्क्वायर कितना प्लस वन अपॉन एक्स, मतलब सेम ही सवाल है बट माइनस की जगह प्लस। तो कुछ नहीं करना है, चिंता नहीं करना, सेम सवाल को दोबारा देखना है। तो चलो बेटा दोबारा देख लेते हैं, दोबारा कितना, तो माइनस की जगह प्लस ही तो आया है, सवाल में x भी था तो x बराबर tan थीटा, थीटा बराबर tan इनवर्स x, तो क्या चिंता करना है, sec प्लस वन, यहां पे प्लस वन, अब यहां अगेन प्लस वन, यहां बच जाएगा प्लस वन। <clears throat> लास्ट में, लास्ट में कोई खास चेंज नहीं होगा, लास्ट में चेंज होगा वो कितना, तो टू वन प्लस कॉस थीटा, तो टू कॉस स्क्वायर, जो भी थीटा है उसका आधा। अब दो से दो कटेगा और कॉस से कॉस कट जाएगा तो बचेगा ऊपर एक कॉस थीटा बाई टू और नीचे साइन थीटा बाई टू, तो ऊपर बच जाएगा बेटा कितना, cos theta by two upon sine theta by two. अब इतने बड़े सवाल के आगे कितना है, क्या tan इनवर्स एक्स है कि कॉट इनवर्स एक्स है, तो बेटा tan इनवर्स एक्स ही है, तो tan inverse x tan inverse y बराबर, तो y बराबर tan इनवर्स आगे कितना बेटा कॉस अपॉन साइन कितना, तो कॉट एक्स बाई टू यानी थीटा बाई टू। अब y बराबर tan इनवर्स है, अब कितना, जो भी कॉट कटेगा तो उसके लिए पहले उसको tan में चेंज करना पड़ेगा, तो tan में चेंज करेंगे तो क्या बचेगा 90 माइनस थीटा बाई टू, तो y बराबर कितना, tan से tan इनवर्स कट गया और tan इनवर्स से tan कट गया। अच्छा काटना नहीं है बेटा, सुनो ध्यान से, बिल्कुल काटा पीटी नहीं मचाना। इसकी जगह कितना, ये pi by two, pi by two minus कितना थीटा बाई टू। अब y बराबर कितना, ये जो आपने पाई बाई टू लिखा है माइनस वन बाई टू लिखा है, थीटा की वैल्यू लिखिएगा। अब थीटा की वैल्यू कितनी है, क्या है थीटा की वैल्यू, तो मैं बताता हूं। थीटा की वैल्यू वापिस जाइए, देखिए थीटा की वैल्यू tan इनवर्स एक्स, तो बेटा जी tan इनवर्स एक्स। अच्छा एक ही सवाल कितने तरीकों से आ सकता है घुमा घुमा के, तो आप समझ चुके हैं। तो y बराबर कितना बेटा, ये हो गया। तो आप एक काम करो ना, direct dy by dx निकालो, dy upon dx बराबर कितना, पाई बाई टू का differentiation zero minus one by two बाहर, और ये one upon one plus x square, यानी कि फाइनली उत्तर आपको प्राप्त हो गया है कि भैया dy by D x हमारा इस प्रकार से होगा। किस प्रकार से, कि minus one by two into something, तो कितना माइनस का one upon two times of one plus x square. अगर ये आपने लिख दिया है तो इससे अच्छा और कोई बात नहीं हो सकता है। उम्मीद है बेटा आपने ये सवाल फिर से समझ लिया होगा। तो दोनों सवालों में कोई खास दिक्कत नहीं थी, तो जल्दी से इसको भी कॉपी कर लीजिएगा। हम चलेंगे अगले सवाल की तरफ। तो पिछला सवाल एक बार फिर से और दिखा देता हूं, है ना, कि कुछ नहीं था, एक बार फिर से और बैक लेके जा रहा हूं मैं। देखो सेम सवाल था tan inverse something but minus one upon x. अब देखो ये सवाल में प्लस वन अपॉन एक्स, तो कुछ नहीं करना, जहां जहां आपका माइनस था ना बेटा वहां वहां प्लस कर दिया हमने। तो सवाल में कुछ खास चेंज नहीं हुआ। क्या हो गया, जहां यहां साइन स्क्वायर बच रहा था कॉस स्क्वायर बचने लगेगा, और दो से दो कटेगा, कॉस से कॉस कटेगा, तो कॉस अपॉन साइन बचेगा जो कि कॉट इनवर्स बन जाएगा, कॉट थीटा बन जाएगा। कॉट थीटा को फिर वापस tan में चेंज कर देंगे 90 माइनस थीटा से, टेंथ का फॉर्मूला।
तो अब जो आंसर आया है पिछले वाले से ज्यादा डिफरेंस नहीं आता, प्लस माइनस में डिफरेंस आता है। तो विद्यार्थियों बिल्कुल ध्यान रखिए, कंसंट्रेशन बना के रखिए। अब चलते हैं बेटा अगले सवाल की तरफ। मिटा दे बेटा, शाबाश। अब देखिए 11 के बाद 12वां सवाल क्या है, क्या बात है, अद्भुत सवाल, अद्भुत सवाल, वाह। एक बात बताएं, अगर आपको ये फार्मूला एक शॉर्टकट तरीके से बता दूं तो एक बार ध्यान कर लेगा और एक बार लॉन्ग कट तरीके से करा देता हूं तब बताइएगा, सुनिएगा ध्यान से। ये फार्मूला पता किस चीज का बेटा, tan inverse a plus tan inverse x का, सही है। अब देखो अगर y है तो dy by D x, देखो एक नंबर के लिए ऑब्जेक्टिव कितना खटाक से कर सकते हो। tan इनवर्स एक कांस्टेंट है, x है क्या उसमें, नहीं है, तो आंसर कितना, लो जीरो भाई साहब। Tan inverse x upon one upon one plus x square, final answer one upon one plus x square. ये एक नंबर का ऑब्जेक्टिव सॉल्व हो गया, अगर एक नंबर में होता तब। लेकिन अगर यही वाला सवाल आपको चार नंबर में आ जाए तब क्या, तो ध्यान दीजिएगा ये फार्मूला होता है ऐसा। अब अब थोड़ा सा विधि विधान से ना, अब ये इसको लिख लेते हैं, आइए तो जल्दी से इसको मिटा देता हूं। एक नंबर का सवाल आपका सॉल्व हो गया, लेकिन अगर यही आपको चार से पांच नंबर में आ जाए तब क्या करिएगा, तो सुनिएगा। तो सबसे पहले ये जो दो टर्म्स है ना बेटा, कितना, इनको दो टर्म्स मान लीजिएगा। तो लीजिए सबसे पहले लिख लीजिए कि भाई साहब हमने माना, और नहीं कैसे मानिएगा, मान ही लीजिए, है ना, क्या करिएगा, मान लीजिए। अब क्या मानिएगा वो आपको बता दे रहे हैं, दो पार्ट में लिख दे रहे हैं, सुनिएगा। पहला हम्म लेट ए बराबर इस ए की जगह कुछ कितना कितना tan ए लिख लेते हैं, कोई एक एंगल tan ए, और x की जगह कितना बेटा tan b, ठीक है ना, x की जगह tan b। तो इसका मतलब कभी a कैपिटल लिखने की जरूरत पड़ी तो ये हो जाएगा कितना tan इनवर्स, ये इधर आ जाएगा तो a, और यहां कितना हो जाएगा, यहां पे b लिखने की कभी जरूरत पड़ी तो कितना हो जाएगा tan इनवर्स ऑफ x, पक्का। तो पहला तो आपको ये फार्मूला क्लियर होना चाहिए था। अब अगर आपको ये फार्मूला क्लियर है तो एक फार्मूला और आपको बता देता हूं मैं, कराई दे क्या, लीजिए। पहला चीज ये, दूसरा चीज आपको ये पता होना चाहिए था कि tan a प्लस कभी tan b आ जाए और होल अपॉन में one minus tan a into tan b आ जाए, इन दोनों का मल्टीप्लाई ऐसा, तो फार्मूला हो जाता है tan ए प्लस बी का, किसका बेटा, tan ए प्लस बी का। अगर ये आपको क्लियर है तब हम चलते हैं आगे। अब आगे क्या, अब हम अपना मेन सवाल उठाते हैं, सुनो तो ठीक है सर, बोले लिख लेंगे। अब आइए tan इनवर्स, चूंकि बाय बराबर कितना बेटा, tan इनवर्स कितना, a plus x, a plus x के अपॉन में one minus a into x बराबर। तो मेरे बच्चे बाय बराबर कुछ नहीं करना है, सुनो ध्यान से, बहुत इजी सवाल है, आपको सिर्फ वैल्यू पुट करनी है। ए बराबर क्या माना था आपने, ए बराबर हमने माना था tan ए, कितना, tan ए। तो एक काम करता हूं, पेन का कलर जरा चेंज कर लेता हूं, आपको भी मजा आ जाएगा। तो tan ए इसकी जगह tan बी, तो वन माइनस कितना tan ए इंटू कितना tan बी। तो बाबू ये फार्मूला किस चीज का हो गया बताइए, tan बी का। तो बाय ओ बाय बराबर कितना हो जाएगा अब अगली बार, बाय बराबर सोचो कितना, तो बाय बराबर ये हो गया सर tan इनवर्स। अब बोलो ये काय का फार्मूला, तो ये फार्मूला है ना दिया हुआ tan ए प्लस बी का। अब tan ए प्लस बी, तो tan ए प्लस बी। अब अगर tan ए प्लस बी हो गया है, इसका मतलब क्या होने वाला है, जल्दी से ध्यान दीजिएगा बेटा। अब कितना tan इनवर्स से tan कट जाएगा, तो बाई बराबर कितना, सिर्फ ए प्लस बी, किसके बराबर, बाई बराबर ए प्लस बी। तो बाई बराबर अगर ए प्लस बी आपको क्लियर है, जो कि कितना इनवर्स ट्रिग्नोमेट्री का सॉल्यूशन आपने कर निकाला, मतलब इस सवाल को आपने तोड़ दिया। ऐसे में अब ये सवाल आपका कैसा हो गया बेटा, ए की जगह क्या, ए की जगह tan inverse a, tan inverse a और कितना प्लस बी की जगह कितना, तो tan इनवर्स फिर से x, तो tan इनवर्स x। अब जब बाई इतना प्यारा आ चुका है आपके पास, तो डिफरेंशिएशन दो मिनट का काम बचा, पूछियो कैसे, तो d upon d x both side, यहां पे लिख देना, लो यहां पे लिख देना d upon d x both side, मतलब दोनों side d upon d x लेने पे तो ये कितना बच जाएगा बेटा, तो dy upon d x बराबर कितना बेटा, इसका differentiation d upon d x of कितना, tan इनवर्स ए। अब आगे कितना, तो सुनो ध्यान से, प्लस का d upon d x of tan inverse x। खुश। अब tan इनवर्स x का differentiation one upon one plus x square, अब इसका डिफरेंशिएशन कितना, जीरो, ये किसके बराबर, dy upon d x के, मतलब जीरो प्लस समथिंग कितना हो जाएगा बताओ, तो जीरो प्लस समथिंग यानी कि वही आंसर, यानी one upon one plus x square. तो ये आपका फाइनल उत्तर प्राप्त हुआ। तो बड़ा टफ नहीं था, बड़ा ही इजी सवाल था। तो जल्दी से बेटा इसको आप नोट डाउन कर लीजिएगा और जल्दी से कॉपी कर लीजिए बेटा, जल्दी कॉपी करिए, फिर हम अगले सवाल की तरफ आते हैं।
हाँ बेटा, तो जल्दी से अगर ये आपको समस्या समझ में आ गई होगी तो इस समस्या का समाधान हो चुका है। तो चलते हैं अगले समस्या की तरफ। अब अगला समस्या क्या है, यानी अगला सवाल क्या है, तो देखिए सवाल नंबर तेरह, यानी कि tan inverse a cos x minus का b sin x upon कितना b cos x plus का a sin x। अब देखो जनरल नॉलेज ना हमेशा आपका स्ट्रांग होना चाहिए। अब उसके पीछे रीजन बताता हूं। ये देखो tan थीटा का एक फार्मूला आपको याद है, tan थीटा का एक फार्मूला, साइन के अपॉन में कॉस अगर हो जाए तो वो tan थीटा होता है। तो देखो यहां साइन थीटा अगर इसको डिवाइड कर दूं कॉस थीटा से तो ये क्या बन जाएगा, tan थीटा। तो देखो बेटा जल्दी से एक बार आप काम कर लेते हैं, यहां पे लिख लेते हैं, पहले तो सवाल को ले लो। तो लेट y बराबर tan इनवर्स कितना ए कॉस एक्स माइनस का b sin x अपॉन में कितना बेटा b cos x प्लस का ए साइन एक्स। सही है। अब इसी सवाल को मैं दोबारा लिख रहा हूं, लेकिन थोड़ा सा बड़ा बड़ा लिख रहा हूं, और वो क्यों लिखूंगा ये आप थोड़ी देर में समझ जाएंगे, सुनिए ध्यान से। अब अब आगे कितना a cos x minus b sin x, फिर कितना b cos x और कितना प्लस ए साइन एक्स। सुनो मैं चाहता हूं डिवाइड बाई कितना करना आपने को, देखो b कट जाए तो b, तो देखो दोनों में से b से b कट जाएगा। अच्छा यहां पे कितना है a, आ, कितना है b sin x है, ठीक है, तो b cos x से डिवाइड कर दीजिए आप हमेशा, किससे बेटा b गुना cos x से। तो ध्यान दो, डिवाइड कर दो b गुना cos x से, b गुना cos x से, b गुना cos x से, b गुना cos x से। तो आपका सवाल क्या बनने वाला है, उस सवाल को आप देख लो। अब आइए, तो कितना हो जाएगा a अपॉन बी, cos से cos कर जाएगा तो y बराबर tan इनवर्स, y बराबर tan इनवर्स। अब आगे पूरा समस्या का समाधान एक ही बार में लिख रहे हैं। सुनो बेटा, a अपॉन बी कॉस से कॉस कट गया, कॉस से कॉस कट गया, कितना बचेगा a अपॉन बी। इंपॉर्टेंट सवाल है, एकदम बारीक से करिएगा। A upon b minus b से b कट गया साइन अपॉन कॉस माइनस कितना बेटा b से b कट गया साइन अपॉन कॉस मतलब tan x, कितना tan x। अब आगे ये क्या बच जाएगा बेटा, तो सुनिएगा b से b कट गया, कॉस अपॉन कॉस b कट गया तो बचा वन, तो वन, आगे कितना प्लस, तो प्लस। अब बेटा ये कितना a अपॉन बी बचा है, तो a अपॉन बी का गुना किसके साथ, tan x के साथ।
समझ में आया? Tan x के साथ। सुनो तो ये किस चीज का फार्मूला बन गया बेटा? तो ये फार्मूला हो गया tan inverse a minus b upon one plus a b. ये किस चीज का फार्मूला होता है नहीं पता, हम बता देते हैं, तो ध्यान दीजिएगा। क्या फार्मूला याद होना चाहिए बेटा, तो यहां पे लिख लो, चूंकि ऐसा होता है, चूंकि ऐसा होता है कि if tan inverse कोई भी दो चीज होता है, यानी कि माइनस में, यानी कि कितना a माइनस का b अपॉन वन माइनस, अगर वही a इंटू बी है बट ऊपर माइनस तो नीचे प्लस होगा, तब इसका आंसर होता है बेटा tan इनवर्स a माइनस कितना tan इनवर्स b। ये फार्मूला याद आया? अब सुनो समस्या का समाधान क्या हो जाएगा, तो y बराबर tan इनवर्स ये कितना a माइनस बी, तो a माइनस बी यानी कितना a अपॉन बी, अब आगे माइनस tan इनवर्स, अब कितना tan x। अब ध्यान दो y बराबर tan इनवर्स कितना, सोचो tan inverse a upon b। अच्छा इसमें x है क्या? नहीं है, मतलब ये कांस्टेंट है। कितना बेटा कांस्टेंट है, तो कांस्टेंट का डिफरेंशिएशन का भी इसमें अंडा जीरो। अब आगे tan से tan कट गया, इनवर्स से tan कट गया, मतलब x। अब जब हम करेंगे बोथ साइड डिफरेंशिएशन तो क्या आने वाला है, d upon d x of अगर कर दें आप y का तो हो जाएगा d अपॉन डी एक्स कितना tan inverse a upon b का और माइनस कितना d upon d x x का। लेकिन रीजन भी लिखना पड़ेगा ना क्या, कि d upon d x both side लेने पे, या डायरेक्ट लिख दो बोथ साइड, इसका मतलब हो जाएगा कि दोनों साइड डिफरेंशिएशन लेने पे, ठीक है ना, ओके। अब सुनिए बेटा जी, तो dy by D x का फाइनल आंसर कितना, तो ये तो कांस्टेंट है, इसका आंसर जीरो और माइनस x का डिफरेंशिएशन वन, तो जीरो माइनस वन बराबर माइनस वन। तो क्या ये आपको सवाल समझ में आ गया? अगर सवाल समझ में आ गया तो जल्दी करते हैं आगे। तो बेटा इसको पूरा नोट डाउन कर लीजिए। अब इसको अगर आपने नोट डाउन कर लिया तब हम चलेंगे अगले सवाल की तरफ। अब अगला सवाल क्या है, बड़ा ही बवाल है, बड़ा ही शानदार है, तो जल्दी से नोट कर लीजिएगा बेटा, ठीक है ना, ओके डन, क्लियर कर दें, शाबाश। फार्मूले याद करते रहिएगा, फार्मूला अगर याद नहीं हुआ तो बड़ी गड़बड़ हो जाएगी। ये देखिए बहुत ही बढ़िया सवाल, क्या बात है। इसमें देखो कभी भी tan इनवर्स x का अगर फार्मूला याद करो ना तो ध्यान को एक हिंट दे देता हूं, यहां पे ना हमेशा वन लाने की कोशिश करो, कितना वन लाने की कोशिश करो। याद करिए, मैं इसी चीज को कैसे प्रूफ कर देता हूं मैं, तो सुनिएगा, आपको पिछला वाला सवाल दिखाता हूं मैं, पिछला वाला सवाल है ना। अब देखो ये वाला सवाल में क्या किया था मैंने, यहां पे b cos x था, b cos x था, तो b cos x को मैंने डिवाइड किया b cos x से, पक्का, ताकि यहां पे कटने के बाद चेक करो यहां पे वन बच जाए। तो ये समझो कि हिंट है, ये रामबाण तुक्का है या ट्रिक है, ये आप बता देना। वैसे मेरा कहने का मतलब ये मेथड एकदम सटीक है बेटा। अब यहां वन बच गया तो ये फार्मूला क्रिएट होता है। अब सुनिए, यही चीज मैं आपको बताने वाला हूं कितना अगले वाले मेथड में। तो अगला सवाल देखिएगा ध्यान से। अब ये सवाल देखिएगा, यहां पे कितना है सवाल में एक्स क्यूब, अब ध्यान दिए नहीं ए क्यूब है। अब अगर ए क्यूब है तो इस सवाल को पूरा ए क्यूब से डिवाइड कर दीजिए। पहला रूल बेटा, तो लिखिए पहले लेट y बराबर tan इनवर्स कितना a x square a x three times of a square x minus का एक्स क्यूब अपॉन कितना बेटा, तो अपॉन में कितना a cube minus three times of a x का होल स्क्वायर। वाह क्या बात है। अब आगे सुनिएगा, y बराबर यही चीज, यही जो tan इनवर्स x है, इसको थोड़ा सा बड़ा लिख रहा हूं मैं, क्या हो जाएगा three times of a square x minus का x क्यूब के अपॉन में a cube minus three times of a x square. अच्छा, एक बात को जरा ध्यान दीजिएगा कि ये क्या होने वाला है। तो मैंने बोला आपको कि इस वाले सवाल में आपको हमेशा एक चीज से डिवाइड कर लीजिएगा। किस चीज से डिवाइड करिएगा वो आपको बता दे रहा हूं मैं। हाँ जी, ए क्यूब से, तो ए क्यूब से यहां डिवाइड, ए क्यूब से यहां डिवाइड और ए क्यूब से यहां भी डिवाइड कर लीजिएगा। अब ए क्यूब से यहां भी डिवाइड कर लीजिएगा। अब जल्दी से बेटा लिखिएगा। हाँ बेटा, तो जल्दी से देखिएगा इसको, क्या बच गया ये आपके पास, तो आपके पास बच गया ये y बराबर कितना, तो tan इनवर्स कितना बेटा, tan इनवर्स। अब आगे कितना सुनिएगा, एक स्क्वायर ऊपर और नीचे ए क्यूब, तो three times of three times of कितना ऊपर, ऊपर x और नीचे एक ए बचेगा, x अपॉन ए, ध्यान दीजिएगा x upon a minus minus x upon a का क्यूब और होल अपॉन में कितना बेटा, a cube upon a cube, यानी कट गया, माइनस यहां कितना बेटा, तो देखो ए से एक एक कट जाएगा तो नीचे बचेगा ए स्क्वायर और ऊपर एक्स स्क्वायर, तो three times of x upon a का होल स्क्वायर। अब मेरे बच्चे अगर ये आ गया तो आपको बताता हूं कि आपको एक फार्मूला फिर से याद करना चाहिए था कि बेटा जी क्या, तो three times of tan inverse अगर x होता है तो इसका मतलब होता है कितना, tan इनवर्स। अच्छा x तो इसमें है ही, x की जगह कुछ और ले लेता हूं मैं, है ना। तो x की जगह जैसे मान लेता हूं, क्या ले लेता हूं बताओ, कोई थीटा, थ्री tan इनवर्स कोई थीटा की जगह k ले लेता हूं, थ्री tan इनवर्स k बराबर tan इनवर्स कितना, थ्री के माइनस के क्यूब अपॉन कितना, वन माइनस थ्री के स्क्वायर होता है। अब सुनिएगा, ये लगभग किसके तरह दिख रहा है, अगर k की जगह एक्स वाई ए रख दिया जाए तो थ्री ये k माइनस के का क्यूब अपॉन में one minus three times of k का स्क्वायर, मतलब ये हमारा किसी चीज का फार्मूला है। तो ये किस चीज का फार्मूला मैं बताता हूं बेटा, three times of tan inverse k का। अब k का वैल्यू कितना है, देखो k की वैल्यू बेटा x अपॉन ए। तो इतना बड़ा जो सवाल दिख रहा था ना, इतना छोटा सवाल है। अब डिफरेंशिएट कर लो बोथ साइड, तो लिख दीजिए dy अपॉन dx बराबर थ्री बाहर और इधर कितना d अपॉन dx कितना बेटा, तो tan inverse x upon a का। अब यहां लिख दीजिएगा कि d upon dx both side, बस। अच्छा स्टेप जरूर लिखेगा बोथ साइड। अब आगे कितना बच गया बेटा, तो dy अपॉन dx बराबर कितना, थ्री बाहर और tan इनवर्स x का फार्मूला बताइए, तो one upon one plus x upon a का होल स्क्वायर। ध्यान दीजिएगा, three times one upon one plus x by a का होल स्क्वायर। अब जैसे ही आपको याद हुआ, अब x बाई ए भी तो बचा है डिफरेंशिएशन में, तो डिफरेंशिएशन में x अपॉन ए, तो जल्दी से कॉपी कर लीजिएगा। अब हम चलेंगे अगले स्लाइड की तरफ, ठीक है ना। तो एक जरा अच्छा सा स्लाइड ले लिया जाए। अब इस स्लाइड में क्या लिखेंगे कि dy by dx बराबर कितना था बेटा, तो आपके पास था one upon one plus x by a का whole square into differentiation of x upon a. अब ये a हो गया है, लेकिन ये पूरे उत्तर के आगे तीन का मल्टीप्लाई है, कहां है, तो ध्यान दीजिएगा, हमने यही उठाया बेटा, three times of one upon one plus x by a का whole square into differentiation of x by a. अब क्या बचेगा, तो बेटा जी देखिए बराबर वन यहीं रह जाएगा, वन प्लस एक्स का स्क्वायर अपॉन कितना बेटा, ए का स्क्वायर इंटू में एक्स बाई ए का होल स्क्वायर। अच्छा इसको ब्रैकेट में लिख लेता हूं एक और इंटू में है, तो देखो वन अपॉन ए बाहर, एक्स का डिफरेंशिएशन बचेगा, तो एक्स का डिफरेंशिएशन तो आपको मालूम है क्या होने वाला है ना। अब ध्यान दीजिएगा, three times of a square, a square ऊपर चल जाता, ए स्क्वायर अपॉन कितना, ए स्क्वायर प्लस का एक्स स्क्वायर। अब अगर ये आपको क्लियर है, ये आपको क्लियर है तो बहुत अच्छी बात है, इनटू में वन अपॉन ए और एक्स का डिफरेंशिएशन वन, तो बेटा जी ए से एक्स स्क्वायर कट जाएगा तो बचेगा ऊपर थ्री ए के अपॉन में a square plus x स्क्वायर। अब ये किसके बराबर, तो dy upon D x के बराबर, dy upon D x के बराबर। तो विद्यार्थियों आपने सीख लिया कि ये वाले सवाल का सॉल्यूशन कैसे निकालना था। फिर से बता रहा हूं, इनवर्स ट्रिग्नोमेट्री को मजबूत करिए। और आपको बता रहा हूं ये आपका जो सवाल था बहुत ज्यादा टफ नहीं था बेटा, बस सिचुएशन क्या है कि कंसंट्रेशन नहीं बनाएंगे ना तो दिक्कत आएगी, ठीक है ना। तो अब करते हैं अगला सवाल। अब अगला सवाल क्या होने वाला बेटा, तो अगला सवाल देखिए, ये 14 वाला अगर आपको क्लियर है तो एक बढ़िया सा मासूम सा सवाल कर लेते हैं। 14 के बाद 15। अब ऐसे वाले टर्म्स में क्या करना है इस बात की जानकारी होनी चाहिए। तो मैं आपको बताता हूं, जब भी ऐसा समस्या आए ना कि a minus x upon a plus x, है ना, a minus x upon a plus x, तब वहां पे मान लीजिए देन, तब, तब क्या लीजिएगा, x बराबर a cos theta, कितना बराबर, x बराबर a cos theta. और कभी थीटा की जरूरत पड़ी है ना, अभी तो ले लेंगे, चलो एक काम करो अभी तो लिख लेते हैं ना, अभी यहां पे देन ओ चलिए शुरू करते हैं। यहां पे कितना, लेट y बराबर tan इनवर्स अंडर रूट के अंदर बेटा a माइनस एक्स अपॉन कितना बेटा a प्लस एक्स। अब ये जो a वाले भाई साहब हैं तो आपने बोल दिया सर कि यहां पे a माइनस और a प्लस, अब x की वैल्यू अलग ले लीजिए। अभी कैसा आपने सिखाया सर, ऐसा सिखाया है। क्या सिखाया है कि a cos थीटा ले लीजिए, a cos थीटा ले लीजिए, ठीक है सर बिल्कुल ले लेते हैं। तो विद्यार्थियों समझ गए ना आप। अब दोनों में से क्या बाहर, तो y बराबर tan इनवर्स अंडर रूट में a बाहर, तो बेटा one minus cos theta whole upon में a बाहर वन प्लस कॉस थीटा। अब ऐसे एक कट गया तो y बराबर tan इनवर्स, अब अंडर रूट में क्या बचेगा, ए से कट गया तो बचेगा कितना, one minus cos theta upon में कितना, वन प्लस कॉस थीटा। अगर फार्मूला आपको आपको याद है तब तो चिंता की बात नहीं है। अब सुनिए, इसमें एक चीज और बचा हुआ है इसलिए मैंने उसको छेड़ा नहीं, तो ध्यान दीजिएगा लास्ट में काम आएगा। तो ध्यान दीजिए, पहला ये, दूसरा हिंट ले लीजिए बेटा, अगर वन माइनस कॉस थीटा है तो क्या, और वन प्लस कॉस थीटा है तो कौन सा फार्मूला, तो ये फार्मूला आप कर चुके हैं, बता देता हूं कौन सा। तो वन माइनस कॉस थीटा मतलब टू कितना, साइन स्क्वायर जो भी थीटा है उसका आधा है, और ये टू कॉस स्क्वायर जो भी थीटा है उसका आधा।
अब ये दो चीज अगर आपको क्लियर है तो इससे अच्छी बात क्या हो सकती है, तो लिख लीजिए बेटा y बराबर, y बराबर कितना, तो tan इनवर्स कितना बेटा जी, tan इनवर्स। अब आगे कितना, ये one minus cos theta upon one plus cos theta, क्या फार्मूला अंडर रूट के अंदर, जल्दी बताओ। तो टू ऊपर माइनस है ना, हाँ जी देखो ऊपर माइनस है तो two sine square theta by two, तो टू साइन स्क्वायर जो भी थीटा है उसका आधा। ओके आगे दो कॉस स्क्वायर जो भी थीटा है उसका आधा, दो से दो गया साइन अपॉन कॉस बचा, लेकिन स्क्वायर स्क्वायर में तो कितना हो जाएगा y बराबर tan इनवर्स, यहां कितना बोलिए sine upon cos tan square theta का आधा, तो y बराबर कितना बेटा tan इनवर्स अंडर रूट से स्क्वायर जाएगा तो बचेगा tan थीटा का आधा, तो y बराबर कितना बेटा थीटा का आधा, तो y बराबर हाफ। अब बच गया थीटा की वैल्यू। अच्छा इसीलिए मैंने उसको रोक के रखा था, ध्यान दीजिएगा क्या हो जाएगा, तो थीटा बराबर कितना हमें नहीं पता, लेकिन x का अपॉन में a ले आता हूं, तो बराबर कितना हो जाएगा ये कॉस थीटा, सही है। अब देखो थीटा यहीं रहने दूंगा तो कितना हो जाएगा कॉस इधर आ जाएगा, तो cos inverse x by a, तो इसलिए थीटा की वैल्यू मैंने छुपा के रखी थी जो कि क्या है cos inverse x upon a. तो ये जल्दी से लिख लीजिएगा। अब चाहिए डिफरेंशिएशन, अब डिफरेंशिएशन कर देते हैं अगली स्लाइड पे, है ना, तो जल्दी से इसको कॉपी कर लीजिए बेटा। अब एक बार फिर से आगे की तरफ चलते हैं, तो half of cos inverse x by a, तो y बराबर half of cos inverse x by a. अब सुनिएगा, रफ वर्क अगर थोड़ा सा आपको इधर करना पड़े या फार्मूला लिखना पड़े तो इधर लिख लीजिएगा। इफ y बराबर कॉस एक्स होता तो dy by D x इसका क्या होता बेटा, किसी को याद है बताइए? तो one upon under root one minus x square, लेकिन निगेटिव में, तो minus one upon under root one minus x square. तो यहां देखिए dy by D x कितना हो जाएगा बेटा, dy by D x बराबर हो जाएगा कितना, हाफ बाहर, डिफरेंशिएशन कितना cos inverse x by a का, अब यानी कितना हो जाएगा हाफ ऑफ ये कितना, तो minus one upon under root one minus कितना एक्स बाई ए का होल स्क्वायर। लेकिन चेन रूल समझते हैं आप, तो चेन रूल की याद आ गई होगी आपको, कॉस इनवर्स एक्स का डिफरेंशिएशन हो गया लेकिन एक्स बाई ए का भी डिफरेंशिएशन बचा हुआ है। तो बेटा जी सुनिएगा, half of minus one by two into ये कितना वन के अपॉन में अंडर रूट ये कितना a square minus x square के अपॉन में ए स्क्वायर बचा ही रह जाएगा, ये ब्रैकेट्स। अब ध्यान दीजिए ये वन बाई ए बाहर, एक्स का डिफरेंशिएशन वन, तो अब क्या बच गया, अब क्या बच गया लिखो, तो ए स्क्वायर अंडर रूट से बाहर चला जाएगा, तो क्या बचेगा बेटा हाफ ऑफ देखो अंडर रूट से ए स्क्वायर ऊपर जाएगा तो क्या हो जाएगा, ए, ए से ए कर जाएगा, चाहे तो लिख लो कोई बात नहीं, ए अपॉन अंडर रूट में के अंदर नीचे क्या बच गया, a square minus x square. लेकिन यहां देखिए वन अपॉन ए बचा हुआ है, तो इसको थोड़ा ब्रैकेट में अगर आप लिख लें तो आपके लिए भी अच्छा रहेगा। ये किसके बराबर है बेटा, dy upon D x के। अब विद्यार्थियों लास्ट स्टेप बचा हुआ है और अंत भला तो सब भला। तो dy by D x किसके बराबर, तो dy upon D x किसके बराबर, देखो ए से ये गुजर गया तो बचा हाफ, हाफ ये कितना, कितना ऊपर वन के अपॉन में अंडर रूट कितना, a square minus x square. तो half of a square minus x square प्राप्त हुआ है। ये आपका फाइनल उत्तर मिल गया। तो विद्यार्थियों उम्मीद है ये वाला सवाल समझ में आया होगा। तो ये जल्दी से आप नोट डाउन कर लीजिएगा, उधर से फार्मूला और हिंट भी लिख लीजिएगा, है ना, कि ऐसा होता है। तो जल्दी से इसको अगले स्क्रीन पे लेके जा रहे हैं बेटा। तो ध्यान दीजिए सवाल कितना था, tan inverse under root a minus x upon a plus x. तो इस कंडीशन के लिए यदि ऐसा है तो a minus x upon a plus x है, तब x बराबर क्या लेना चाहिए, याद होना चाहिए। तो कितना था बेटा, ए कॉस थीटा। अब x के डिवाइड में a ले आएंगे तो कॉस थीटा अकेले रह जाएगा, तो x बाई ए बराबर कॉस थीटा, तो थीटा वहीं तो कॉस इनवर्स इधर चला जाएगा, यानी cos inverse x by a बच जाएगा। अब इसी की जरूरत क्या थी, तो पूरा आपको समझा चुका हूं, एक बार रिवाइज करा देता हूं। x की जगह ए कॉस थीटा, ए कॉस थीटा रखा तो वन माइनस कॉस थीटा और वन प्लस कॉस थीटा हुआ कब, जब a हमने बाहर लिया, a से कट गया तो one minus cos theta one plus cos theta बचा, जो कि two sine square theta by two, two cos square theta by two बचा, दो से दो कट गया, sine upon cos, tan square theta by two बचा, जो बेटा अंडर रूट के बाद सिर्फ tan थीटा बाई टू बचा। अब इसके बाद tan से tan कट गया, that is one theta by two. अब थीटा की वैल्यू हमने यहां से निकाल ली थी, cos inverse x by a, cos inverse x by a, फिर इसका हमने डिफरेंशिएशन कर दिया। अच्छा, तो जल्दी से डिफरेंशिएशन हमने अगले वाले स्टेप पे भी कर दिया। अब ये वाले टर्म्स अगर आपको क्लियर है, यानी ये सवाल इतना इजी जो बन गया, अगर ये आपका क्लियर है तो समझ लीजिए कि आपने प्रतिलोम फलन का डिफरेंशिएशन बहुत अच्छे तरीके से कर लिया है। यानी कि अब आपको सिर्फ बाकी सवाल प्रैक्टिस करते रहिए इनका, और जो भी डाउट है हमें भेजते रहिए। तो बेटा आज के कक्षा में इतना ही था। आज के कक्षा में अगर कोई भी डाउट है तो बराबर कमेंट्स करते रहिएगा, कोई भी डाउट है तो पूछते रहिएगा, चिंता की बात नहीं है। तो आगे के अपडेट के लिए और भी हमारे साथ रहिए बने, और साथ ही साथ बने रहिए हमारे इस महान चैनल यानी magnet brains के साथ। तो विद्यार्थियों अब हम लेते हैं आपसे विदा और आपको कहते हैं बाय बाय और टेक केयर।